तो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk Tracker पर। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कुमाऊं के चंद वंश के बारे में। ठीक है, चंद वंश से संबंधित सभी जानकारी हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके आगामी पेपरों के लिए। ठीक है, चाहे वो वीडियो का पेपर हो, ठीक है, जो कोई भी वो पेपर हो, वीपीडीओ हो, वीडियो हो, जहाँ पर भी उत्तराखंड पूछी जाती है चंद वंश से संबंधित प्रश्न वहाँ पर आते हैं और काफ़ी प्रमुख वंश है ये उत्तराखंड का। ठीक है, तो इसके अंदर हम पूरा चंद वंश पढ़ने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला है, देखिए हमारा जो चंद वंश का संस्थापक है, चंद वंश की स्थापना होती है 700 ईस्वी में और किसके द्वारा इसकी स्थापना की जाती है? जो सोमचंद था, सोमचंद चंद वंश का संस्थापक था। पहला क्वेश्चन तो यही है कि चंद वंश का संस्थापक कौन था? सोमचंद था। इसने 700 ईस्वी में इस चंद वंश की स्थापना करता है। 700 से लेकर 721 तक ये वहाँ पर राज करता है। ठीक है, अब इससे कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है उनको देख लेते हैं। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स क्या है, चंद वंश की स्थापना को लेकर ना अलग अलग बातें हैं। जैसे बद्रीदत्त पांडे कहते हैं कि 700 ईस्वी में हुई, एटकिंसन कहते हैं कि नौ सौ तिरपन ईस्वी में चंद वंश की स्थापना होती है, जबकि जो अजय सिंह रावत हैं वो कहते हैं कि 1018 में चंद वंश की स्थापना होती है। हम बद्रीदत्त पांडे जी की बात को मानते हुए चलते हैं और सात सौ ईस्वी में चंद वंश की स्थापना को मान लेते हैं। ठीक है, अब देखिए सोमचंद के बारे में पढ़ते हैं थोड़ा सा। सोमचंद कौन था? ये एक शिव का उपासक था बोला जाता है। ठीक है, और ये प्रयाग जो झूसी नामक एक जगह है प्रयाग में, ये वहां से यहाँ पर आया था। ठीक है, भ्रमण के लिए आया था, कई बोलते हैं कि बद्रीनाथ दर्शन के लिए आया था। और जब ये यहाँ पर आया तो उस समय यहाँ पर एक कत्यूरी राज कर रहा था जिसका नाम था ब्रह्मदेव। कई बार पूछा जाता है प्रश्न कि सोमचंद के आने पर यहाँ पर इस काली कुमाऊं के क्षेत्र में कौन शासक था? वो था ब्रह्मदेव। इसको वीरदेव भी बोला गया है। ठीक है, कत्यूरी शासक था। इसको सोमचंद इतना पसंद आया कि इसने सोमचंद के साथ अपनी बेटी का विवाह करा दिया और उसको वहां पर कुछ जमीन जो थी वो दहेज में दे दी। अब उस जमीन पर क्या करा सोमचंद ने, एक किले का निर्माण कराया जिसको बोला जाता है राजबुंगा का किला। फ्रेंड्स आप नोट्स बनाते हुए चल सकते हैं, पूरा कंप्लीट चंदवंश पढ़ेंगे, आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से मिलेंगे जो पेपर में बनते हैं और जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो मैं आपको बताते हुए चलूंगा। देखिए इसने उस जमीन को जो उसको दहेज में मिली वहां पर एक किले का निर्माण कराया, राजबुंगा का किला। प्रश्न बनता है कि राजबुंगा का किले का निर्माण किसने कराया था? सोमचंद ने उसका निर्माण कराया था। सोमचंद कहाँ से आया था? झूसी ब्रह्म प्रयाग से यह आया था। ठीक है, सोमचंद के साथ किसने अपनी बेटी का विवाह कराया था? ब्रह्मदेव ने। ठीक है, ऐसे प्रश्न बनते हैं। अब देखिए जब इसने राजबुंगा का किले का निर्माण करा दिया तो उसके बाद इसने क्या करा, उस किले के चारों ओर इसने अपने क्या करे, चार और किलों का निर्माण करा दिया जिनको बोला गया चाराल। ठीक है ना, कौन कौन थे उसके अंदर? बोरा, कार्की, तड़ागी और चौधरी। तो इसने चाराल का भी गठन करा दिया। अब जब ये अपनी शक्ति को बढ़ाने लगा तो वहाँ का एक लोकल राजा था जिसको कौन था वो, रावत राजा, उसको ये सब पसंद नहीं आया। ठीक है, तो उसने क्या करा, सोमचंद के साथ युद्ध करा और दूनाकोट का युद्ध होता है जिसमें सोमचंद रावत राजा को हरा देता है। प्रश्न बन सकता है दूनकोट का युद्ध किसके मध्य में होता है? ये रावत राजा और सोमचंद के मध्य में होता है, जिसमें जो सोमचंद था उसका एक सेनापति था कालू तड़ागी, उसकी मदद से इसने रावत राजा को हरा दिया था। ठीक है, अब जब लोकल भी हार गया तो फिर एक प्रमुख शक्ति कौन बन गया उस क्षेत्र की? वो बन गया चंदवंश का सोमचंद। सोमचंद की स्थापना वहां पर, चंदवंश की स्थापना वहां पर हो गई। अब इसके बाद देखिए क्या हुआ, इसने वहाँ पर प्रशासनिक सुधार भी किए। आपको प्रश्न बनता है कि कुमाऊं के अंदर पंचायती राज व्यवस्था किसने शुरू कराई थी? जो ये पंचायती व्यवस्था थी वो भी सोमचंद ने ही शुरू करवाई थी, ठीक है। एक और चीज़ देखिए महत्वपूर्ण आती है, इसने क्या करा, चौथानी ब्राह्मणों की नियुक्ति कराई। देखिए अलग अलग का जो ब्राह्मण थे अलग अलग जगह के, उनको इसने महत्वपूर्ण पद दिए। जैसे बोला जाता है कि जो भिजाड़ के जोशी थे उसने उनको अपना दीवान बना दिया सोमचंद ने, ठीक है। जो सिमल्टिया के जो पांडे लोग थे उनको इसने राजगुरु बना दिया। ऐसे ही इसने चार अलग अलग ब्राह्मणों को इसने महत्वपूर्ण पदों पर दिया और उन्हीं ब्राह्मणों को बोला गया चौथानी ब्राह्मण। तो आपको पूछा जाता है चौथानी ब्राह्मण की नियुक्ति किसने की थी? सोमचंद ने, ठीक है। अंतिम फैक्ट जो इससे है कि ये एक मांडलिक राजा था। देखिए सोमचंद कैसा राजा था, ये एक मांडलिक राजा था और ये जो डोटी का नरेश था उसको ये कर देता था। मांडलिक राजा वो होता है जो अपने से किसी बड़े राजा के अधीन अपना राज्य चला रहा होता है, ठीक है। तो उस समय डोटी काफ़ी बड़ा राज्य था, काफ़ी शक्तिशाली राजा था और बोला जाता है कि उस समय जो जयदेव मल था ये वहाँ का शासक था, तो उसको कर देता था सोमचंद, ठीक है। अब देखिए 721 ईस्वी में सोमचंद जब मर गया उसके बाद उसका बेटा राजा बना आत्मचंद, दूसरे नंबर का राजा है, ठीक है। 721 से लेकर 740 तक इसके टाइम की कोई महत्वपूर्ण घटना नहीं हुई है। एक बात आपको बस इतना से ध्यान रखना है कि महत्वपूर्ण घटना क्या है, कत्यूरियों का यह भांजा था। देखिए उसी से पहले सोमचंद के टाइम पे ही कत्यूरी थे, तो इसका थोड़ा सा डर रहता था कि यार कत्यूरों का भांजा है। कई बार आपको प्रश्न बन सकता है कि सोमचंद की जो कत्यूरी बीवी थी उसके पुत्र का नाम क्या है, वो कौन था? आत्मचंद। 721 से लेकर 740 तक ये गद्दी पर बैठा था, ठीक है। एक और चीज़ आपको ध्यान में रखनी है सोमचंद से संबंधित। देखिए सोमचंद के टाइम पर जो उसने जो प्रशासनिक व्यवस्था थी उसने दो धड़ों में पूरे समाज को या पूरे राज्य को बोल सकते हैं विभाजित कर दिया था। एक धड़ा था फर्त्याल का, ठीक है, और एक था कौन, मेहर का। तो इनमें से राजा भी एक का सदस्य होता था। तो आपको पूछा जा सकता है कि राजा किस में शामिल होता था, तो जो राजा होता था वो फर्तयाल धड़े में होता था और महर में कौन जाता था, राजकुमार। तो महल और फर्तयाल, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। दो प्रमुख धड़े थे उसके टाइम के, किसके, सोमचंद के टाइम पे। अब देखिए क्या हुआ, उसके बाद पूर्णचंद गद्दी पर बैठा, आत्मचंद के बाद पूर्णचंद गद्दी पर बैठा, लेकिन इसके टाइम की कोई विशेष घटना नहीं है, ठीक है। तो ये हमारे लिए उतना महत्वपूर्ण राजा नहीं है, लेकिन तीसरे नंबर का राजा है। अब बात आती है हमारे लिए जो अगला महत्वपूर्ण राजा है वो है इंद्रचंद। देखिए इंद्रचंद जो था ये सात सौ अट्ठावन ईस्वी में गद्दी पर बैठा और 20 साल राजा रहा। इसको घमंडी राजा बोला गया है, क्यों? इसको देखिए आप नाम से ही देख सकते हैं इंद्रचंद है, तो ये अपने आप को इंद्र के समान मानता था, तो इसको इतिहासकारों ने घमंडी राजा बोला है। और इंद्रचंद से एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है वो है ये वाला कि कुमाऊं के अंदर रेशम का कारखाना किसने स्थापित किया था, वो स्थापित किया था इंद्रचंद ने, ठीक है। देखिए आपको पता होगा रेशम सबसे पहले उत्पन्न कहाँ हुआ था, ये चीन के अंदर उत्पन्न होता है। चीन से आता है तिब्बत में और तिब्बत से आता है नेपाल में, और नेपाल की रानी के साथ इंद्रचंद के संबंध थे, ठीक है। तो आपको प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि किस चंद शासक के संबंध जो थे वो नेपाल की रानी के साथ थे, वो कौन थे, वो थे इंद्रचंद। तो वहां से ये रेशम लेकर आया, इसने कुमाऊं के अंदर रेशम का कारखाना स्थापित कर दिया। अब देखिए जब रेशम का कारखाना आ गया तो रेशम बुनकर भी बुलाए जाएंगे, तो रेशम बुनकरों को बोला गया पटुआ। तो आपके लिए पूछा जा सकता है प्रश्न कि चंद काल में रेशम बुनकरों के लिए किस शब्द का प्रयोग होता था, वो था पटुआ, या फिर पटुआ शब्द किन के लिए यूज होता था, रेशम बुनकरों के लिए, ठीक है।
एक और महत्वपूर्ण घटना हुई, पटरंग वाली प्रथा इसके टाइम पे चलन में आ गई। पटरंग वाली प्रथा क्या थी? देखिए फ्रेंड्स, पटरंग वाली प्रथा ये होती थी कि जब वहाँ जब ये नेपाल से लेकर आया तो नेपाल के साथ ये एक और बोल सकते हैं अफवाह लेकर आया, ठीक है, कि अगर आप जितने अपने राज्य के अंदर झूठी खबरें फैलाएंगे, झूठी अफवाहें फैलाएंगे, रेशम उतना अच्छा मजबूत होगा, उतना अच्छा उसका कलर आएगा, ठीक है। तो उसी प्रथा को बोला गया पटरंग वाली प्रथा, यानी कि झूठी अफवाहें फैलाना, जितना ज़्यादा झूठ बोलोगे उतना अच्छा रेशम होगा, तो उसी प्रथा को बोला गया पटरंग वाली प्रथा। तो ये प्रश्न आपको ऐसे पूछा जा सकता है कि पटरंग वाली प्रथा का संबंध किससे है, तो उसका संबंध है रेशम उत्पादन से, ठीक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो देखिए इंद्रचंद के टाइम पे ये महत्वपूर्ण घटनाएं हुई। उसके बाद क्या हुआ, इंद्रचंद गया, उसके बाद संसारचंद गद्दी पर बैठा, फिर सुधाचंद आया, हमीरचंद आया। इनके टाइम पे कोई विशेष घटना नहीं हुई है बिल्कुल, ठीक है, लेकिन वंशावली मैंने पूरी यहाँ पर आपको पूरे बासठ राजाओं के नाम दिए हैं, ठीक है, तो आप उनको देख सकते हैं, लेकिन कोई महत्वपूर्ण घटना नहीं है। अगला जो महत्वपूर्ण राजा आया हमारे लिए वो आया वीणाचंद। वीणाचंद देखिए आठ सौ छप्पन पे गद्दी पर बैठा और ये एक भोग विलासी राजा था। भोग विलासी राजा था बिल्कुल, इसने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, दारू पियो डांस देखो, बस इसका यही सीन चलता था। इसके टाइम पर क्या हुआ, जो खस राजा थे उनको सर उठाने का वहां पर मौका मिल गया और उन्होंने वीणाचंद की मृत्यु के बाद कुमाऊं पर अधिकार कर लिया, champawat पर अधिकार कर लिया किन्होंने, खसों ने। और फिर उसके बाद दो सौ सालों तक किसका शासन चलेगा, खस शासन चलेगा। तो आपको प्रश्न पूछा जाता है किस चंद राजा की मृत्यु के बाद खस शासन शुरू हुआ, वो कौन था, वीणाचंद। तो बस इससे आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है, वीणाचंद के बाद किसका शासन आता है, खस राजा। पहला खस राजा होता है बीजड़। पूछा जा सकता है किसने आक्रमण किया था, पहला खस राजा कौन था, बीजड़ था, और अंतिम कौन था, सोपाल। और इन्होंने लगभग दो सौ सालों तक कुमाऊं पर अपना राज चलाया था, ठीक है। उसके बाद देखिए नब्बे नंबर का राजा आता है वीरचंद। वीरचंद आता है एक हज़ार पैंसठ में और इसने पुनः Chand Vansh की स्थापना की थी। तो देखिए जैसे वीणाचंद के बारे में कहा जाता है कि किसके काल में खस राजा आ गए थे, वो था वीणाचंद। और पूछा जाएगा कि किस चंद शासक ने पुनः Chand Vansh की स्थापना की, वो कौन था, वीरचंद था, Chand Vansh का नौवां राजा था। इसका एक सेनापति था श्रीसोन खड़ायन, इसी की सहायता से इसने जो अंतिम खस राजा था सोपाल, उसको इसने हराया था, उसको मारा था और पुनः से champawat की गद्दी इसने हासिल कर ली थी, ठीक है फ्रेंड्स। राज्बुन्गा का किले जो कि सोमचंद का था उसमें इसने अपना राज्याभिषेक करवाया था। तो बस इससे आपको एक ही फैक्ट याद रखना है कि champawat पर या कुमाऊं पर पुनः Chand Vansh की स्थापना किसने कराई, वीरचंद ने। उसके बाद देखिए नब्बे से लेकर चौबीसवें राजा तक कोई महत्वपूर्ण राजा नहीं आता है, केवल नाम के राजा रहते हैं। रूपचंद आता है, देख सकते हैं आप, ये सारे राजा हैं, ठीक है, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हाँ, एक राजा बीच में आता है नानकी चंद। देखिए नानकी चंद के समय में क्या हुआ था, अशोक चल ने यहाँ पर कुमाऊं पे आक्रमण किया था और इस आक्रमण कब किया था उसने, ग्यारह सौ इक्यानवे में। और इस आक्रमण की जानकारी मिलती है गोपेश्वर और बाड़ाहाट के जो त्रिशूल लेख मिले हैं उसमें यह बताया गया है कि अशोक चल ने नानकी चंद के टाइम पर कुमाऊं के अंदर आक्रमण किया था, ठीक है फ्रेंड, तो ये आपको ध्यान में रखना है।
उसके बाद देखिए ये भी कुछ राजा आए, रामचंद आया, भीष्मचंद, मेघचंद, ध्यानचंद, पर्वतचंद। अब देखिए यहाँ पर आ गया तेईसवें नंबर का राजा थोहरचंद। तो कहीं पर जो हर्षदेव जोशी हैं, जो कि चंद वंश के अंदर दीवान थे, उन्होंने थोहरचंद को चंद वंश का संस्थापक माना है, लेकिन ये चंद वंश का तेईसवां राजा था। तो आपको इनका क्रम याद रखना है, कहाँ पे का राजा था, थोहरचंद तेईसवें नंबर का था, क्योंकि जो राजा प्रसिद्ध है ना, जो राजा चर्चा में रहते हैं, उनके वंश आपको पूछा जा सकता है कि कौन से नंबर का था, या उनका टाइम पीरियड पूछा जा सकता है। तो बारह सौ इकसठ में आता है, तेईसवें नंबर का राजा था, ये संस्थापक नहीं था। संस्थापक कौन था? सोमचंद। उसके बाद जो महत्वपूर्ण राजा आया नानकी चंद के बाद, वो आया त्रिलोकचंद। देखिए त्रिलोकचंद से संबंधित आपको तीन फैक्ट पूछे जाते हैं। पहला फैक्ट क्या है कि पहला चंद शासक कौन है जिसने अपने राज्य का विस्तार किया, तो वो कौन है? वो है त्रिलोकचंद। ठीक है, इसने छकाता परगना, देखिए वर्तमान जो nainitaal है उसी को पहले छकाता बोला जाता था, छकाता परगना उसी के साइड का हिस्सा है। तो छकाता परगना किसने जीता था? वो था त्रिलोकचंद। दूसरा, भीमताल में किले का निर्माण किसने कराया? वो था त्रिलोकचंद। ठीक है ना, तो ये तीन फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं। पहला, विस्तार करने वाला पहला चंद शासक कौन था? वो था त्रिलोकचंद। छकाता परगने जीतने वाला कौन था? त्रिलोकचंद। भीमताल में किले का निर्माण किसने कराया? त्रिलोकचंद। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद फिर वैसे ही राजा आए डमरूचंद, धर्मचंद, इनसे कोई महत्वपूर्ण कार्य इनके टाइम पे नहीं हुआ, तो हम इनको बिल्कुल वंशावली को पूरा करने के लिए यहाँ पर केवल लिखे गए हैं। आप इनको बाद में पढ़ सकते हैं, नाम अगर आपको लिखने हैं तो आप लिख सकते हैं, लेकिन इनसे प्रश्न नहीं पूछे जाते। अब देखिए आया 28 नंबर का राजा अभयचंद। अभयचंद एक महत्वपूर्ण शासक है क्योंकि ये पहला चंद शासक है जिसने अपने अभिलेख उत्कीर्ण करवाए। तो आपको प्रश्न पूछा जाता है कि अपने अभिलेख उत्कीर्ण करने वाला पहला चंद शासक कौन है? वो है अभयचंद। देखिए अभयचंद के बाद से ही या अभयचंद के अभयचंद के काल से ही जो चंद वंश है इसके बारे में साक्ष्य प्राप्त होने शुरू हुए। इससे पहले चंद वंश का भी कोई लिखित साक्ष्य नहीं मिलता है, लेकिन इसने जब अभिलेख अपने उत्कीर्ण करवाने शुरू किए तो यही पहला शासक था जिसने अपने वंश के बारे में ये जो अभिलेख थे ये उत्कीर्ण करवाने शुरू किए थे। ठीक है, आपको ध्यान रखना है, पहला चंद शासक जिसने अपने अभिलेख उत्कीर्ण करवाए वो कौन था? वो था अभयचंद। ठीक है, 1344 में गद्दी पर बैठा, 1374 तक। अब देखिए अभयचंद के बाद अभयचंद का जो बेटा था ज्ञानचंद, वो गद्दी पर बैठा। इसको आप ज्ञानचंद प्रथम भी बोल सकते हैं, अगर एग्जाम में गरुड़ ज्ञानचंद ना आए ऑप्शन में तो ज्ञानचंद प्रथम हो सकता है। ठीक है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण राजा है। अभी तक की अगर हम बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण राजा कौन है? वो है ज्ञानचंद या गरुड़ ज्ञानचंद। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसी से पूछे जाते हैं अभी तक जितने भी राजा यहाँ पर आए। उनतीसवें नंबर का राजा था, 1374 से लेकर 1419 तक इसने राज किया। ठीक है, सर्वाधिक अवधि तक राज करने वाला ये चंद राजा था, लगभग 45 साल इसने चंद पे राज किया था। तो ये आपको ध्यान में रखना है, किस चंद वंश के राजा ने सर्वाधिक अवधि तक राज किया था, वो कौन था? गरुड़ ज्ञानचंद। इसलिए आपको इस राजा का क्रम भी याद होना चाहिए और इस राजा का जो टाइम पीरियड है वो भी याद होना चाहिए। ठीक है, अब देखिए क्या हुआ, ज्ञानचंद जब गद्दी पर बैठा तो इसको कहाँ जाना पड़ गया? इसको जाना पड़ गया दिल्ली। ये दिल्ली जाने वाला पहला शासक था। अब देखिए दिल्ली क्यों गया था ये? दिल्ली ये इसलिए गया था कि जो तराई वाला क्षेत्र है ना, वहाँ पर कत्यूरों ने अपना अधिकार जमा दिया था।
अब कत्यूरियों को भगाने के लिए इसके बस के बात तो थी नहीं, तो ये गया दिल्ली में, और दिल्ली में इस समय किसका शासन चल रहा है? तुगलक वंश चल रहा है और गद्दी पर बैठा है फिरोज शाह तुगलक। ये वहाँ गया, बोला जाता है कि वहाँ इसने एक ही तीर से गरुड़ को मार दिया, उड़ते हुए गरुड़ को मार दिया। तो फिरोज शाह तुगलक काफ़ी प्रभावित हुआ और इसने इसको तुगलक की उपाधि दे दी। प्रश्न बनता है, गरुड़ चंद को तुगलक की उपाधि किसने दी थी? गरुड़ ज्ञानचंद को वो, वो गरुड़ की उपाधि किसने दी थी? वो दी थी तुगलक ने। कौन सा तुगलक है? कहीं पर मोहम्मद बिन तुगलक है, लेकिन मोहम्मद बिन तुगलक का टाइम पीरियड इसके साथ मैच नहीं होता है, तो हम मान के चलेंगे कौन था वो? फिरोज शाह तुगलक था। इसीलिए आपको ध्यान रखना है, आपको पूछा जाएगा किस चंद शासक का जो राज्य चिन्ह था वो गरुड़ था, वो किसका था? गरुड़ ज्ञानचंद का। जबकि आपने पढ़ा होगा चंद वंश का अगर हम राज्य चिन्ह की बात करें तो वो गाय थी, ठीक है, लेकिन सिर्फ इसके बारे में अगर पूछा जाए तो वो कौन था? वो थी इसका गरुड़, ठीक है। देखिए अभी तक कितने प्रश्न बन गए। सर्वाधिक अवधि वाला राजा कौन है? वो है गरुड़ ज्ञानचंद। दिल्ली जाने वाला पहला राजा कौन है? वो है गरुड़ ज्ञानचंद। गरुड़ को तुगलक, तुगलक को गरुड़ की उपाधि किसने दी? तो तुगलक, ओ, गरुड़ ज्ञानचंद को गरुड़ की उपाधि किसने दी? तुगलक ने, ठीक है ना, फिरोज शाह तुगलक ने। उसके बाद अगर हम बात करें, देखिए जब ये वहाँ से वापस आ गया, राजा इससे प्रभावित हुआ फिरोज शाह तुगलक, और इसने बोला जाता है कि दे दिया इसको कि ठीक है तराई तेरा हो गया, लेकिन खाली करा ले, हम तेरा साथ देंगे, ठीक है, दिल्ली इसमें कुछ हस्तक्षेप नहीं करेगा। ये वापस आया। अब इसने अपना एक सेनापति था इसका नीलू कठायत, ठीक है, तो नीलू कठायत को इसने तराई पे भेजा कि जाके तराई भावर का क्षेत्र जो है उसको खाली करवा दे वहाँ पर, ठीक है ना, जो वहाँ पर जिनका राज्य चल रहा है कत्यूरी, उनको भगाना है। नीलू कठायत गया वहाँ पर और नीलू कठायत ने पूरा तराई भावर क्षेत्र जो था वो चंद वंश के अधिकार में कर दिया, यानी कि पूरा जो तराई क्षेत्र था वो जीत लिया किसने? नीलू कठायत ने। इससे काफ़ी खुश हुआ गरुड़ ज्ञानचंद और गरुड़ ज्ञानचंद ने नीलू कठायत को कुमैया खिल्लत की उपाधि दे दी। देखिए अभी मैं आपको प्रश्न बताऊंगा कैसे प्रश्न, प्रश्न बनते हैं यहाँ से, ठीक है, ठीक है। अब देखिए कुमैया खिल्लत की उपाधि उस समय काफ़ी बड़ी उपाधि मानी जाती थी किसी भी आम सैनिक के लिए, तो आम सैनिक को कुमैया खिल्लत की उपाधि मिल चुकी थी। कौन था? नीलू कठायत। अब देखिए प्रश्न क्या बनते हैं। पहला प्रश्न ये बनेगा, नीलू कठायत किसका सेनापति था? गरुड़ ज्ञानचंद का। गरुड़ ज्ञानचंद ने किसको कुमैया खिल्लत की उपाधि दी थी? कौन था? नीलू कठायत। या इनमें से किसे कुमैया खिल्लत की उपाधि प्राप्त थी? नीलू कठायत। तो अब ये सारी बात आपको ध्यान में रखनी है। अब देखिए नीलू कठायत का कद बढ़ता गया जब उसने उसको कुमैया खिल्लत की उपाधि मिल गई, राजा उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा खुश रहने लगा। उसका एक दुश्मन था श्री जस्सा कमलेखी। तो ये एक छोटी सी कहानी है ताकि आपको अच्छे से याद रहे पूरा टॉपिक, इसलिए यहाँ पर इसमें आपको बता देता हूँ। हमने वन लाइनर वाली सीरीज में मैंने आपको बताया था कि मैं आपको जब चंद्रवंश के बारे में बताऊंगा तो वहाँ पर हम इसको बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। देखिए श्री जस्सा कमलेखी जो था ये नीलू कठायत से चिढ़ता था, तो इसने क्या करा, राजा के इसने कान भरने शुरू कर दिए। राजा कौन था उस समय? गरुड़ ज्ञानचंद। तो कमलेखी ने क्या करा, राजा को बोला कि जब नीलू कठायत ने तराई को खाली करा ही दिया है तो क्यों ना नीलू कठायत को तराई भावर का क्या बना दे, सरदार नियुक्त कर दिया जाए और इसको वहाँ पर बसाने के लिए भेज दिया जाए कि वहाँ पर तू जा और वहाँ पर आबादी का, आबादी को बसाए वहाँ पर।
नीलू कठायत वहाँ जाना नहीं चाहता था क्योंकि उस समय जो तराई भवर का क्षेत्र था वहाँ पर काफ़ी महामारियाँ फैलती थी। तो जब नीलू कठायत को पता चला कि राजा ने ऑर्डर जारी कर दिया है नीलू कठायत के लिए कि इसको तराई भवर का सरदार बना दिया गया है और उसको वहीं जाना पड़ेगा, तो नीलू कठायत काफ़ी दुखी हुआ। नीलू कठायत ने क्या करा, नौकरी छोड़ दी और घर आ गया वापस, ठीक है। अब जब नीलू कठायत को घर आने के बाद पता चला कि राजा ने जो ये ऑर्डर जारी किया है वो इसके कहने पर जारी किया है, श्री जस्सा कम लेखे के, तो नीलू कठायत काफ़ी गुस्सा हुआ, काफ़ी नाराज़ भी हुआ और बोलते हैं कि सीधा ये कहाँ गया, दरबार में गया गरुड़ ज्ञानचंद के बिना वर्दी के, ठीक है ना, बिना वर्दी के, कोई इसने अपनी पोशाक नहीं पहनी और ये गरुड़ ज्ञानचंद के दरबार में पहुंच गया। वहां पहुंचकर इसने काफ़ी अपशब्द कहे श्री जस्सा कमलेखी को और गरुड़ ज्ञानचंद को भी काफ़ी इसने बोला कि इसके चक्कर में मत पड़िए, तेरे को फंसा देगा, काफ़ी ऐसी बातें इसको बोली, ठीक है। गरुड़ ज्ञानचंद को भी थोड़ा बुरा लगा क्योंकि यार राजा है, राजा के सामने तुम ऐसे बिना पोशाक के आ जाओ, फिर इतनी तरीके से बातें करो, तो राजा का ईगो हर्ट हो गया। किसका? गरुड़ ज्ञानचंद का। अब क्या हुआ, जब ये वापस आ गया नीलू कठायत अपने घर, तो इसकी पत्नी को पता चला कि ये नीलू कठायत दरबार में क्या क्या करके आ गया, तो उसकी पत्नी को थोड़ा बुरा लगा। उसकी पत्नी ने अपने पुत्रों को, पुत्रों के नाम क्या थे, एक पुत्र का नाम था सुजू और एक का नाम था वीरू, उन दोनों को इसने भेजा राजा के यहाँ, ठीक है ना। पहले उनके मामा के यहाँ भेजा और बोला कि वहाँ से फिर राजा के पास जाना और माफ़ी मांग लेना अपने पिता की तरफ से। लेकिन क्या हुआ, ये जो दोनों पुत्र थे ये कमलेखी के हाथ में लग गए और कमलेखी ने इनको पहले अपने यहाँ रखा और राजा के पास, राजा के कान में ये बोल दिया कि नीलू कठायत ने अपने पुत्रों को राजा की हत्या करने के लिए भेजा है। तो गरुड़ ज्ञानचंद ने इनकी आंखें निकलवा दी। तो आपको पूछा जाता है कि नीलू कठायत के पुत्रों की आंखें निकालने वाला चंद शासक कौन था? गरुड़ ज्ञानचंद। जब नीलू कठायत को पता चला कि राजा ने इसके पुत्रों की आंखें निकलवा दी हैं, वो भी इसके कहने पर, तो नीलू कठायत इन दोनों को मारने के लिए दौड़ा, ठीक है। और बोलते हैं कि किसी गुफा में जाकर जब दोनों फंस गए थे, नीलू कठायत ने इसकी हत्या तो कर दी लेकिन गरुड़ ज्ञानचंद की हत्या नहीं करी उसने, गरुड़ ज्ञानचंद को उसने छोड़ दिया। तो गरुड़ ज्ञानचंद इससे तो काफ़ी खुश हुआ कि नीलू कठायत क्या है, देशभक्त है, उसने भले ही उसके राजा ने उसके बेटे की आंखें निकलवा दी लेकिन उसकी हत्या उसने नहीं करी। तो गरुड़ ज्ञानचंद ने वापस उसको पद बहाली करी, वापस से उसको अपना सेनापति नियुक्त करा। लेकिन बोलते हैं ना कि ईगो हट एक बार हो जाता है तो फिर वो रहता है। तो गरुड़ ज्ञानचंद को वो ईगो चुभने लगा था कि कैसे इसने मेरे सामने इसको, इसकी हत्या कर दी और मुझे भी धमकी दी कि ये जो भी बातें थी। तो गरुड़ ज्ञानचंद ने बाद में बोला जाता है कि नीलू कठायत की हत्या करवा दी थी, ठीक है। तो आपको पॉइंट ध्यान रखना है, नीलू कठायत किसके समकालीन था? गरुड़ ज्ञानचंद के। गरुड़ ज्ञानचंद ने ही इसकी हत्या करवा दी थी बाद में, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो गरुड़ ज्ञानचंद काफ़ी महत्वपूर्ण शासक था अभी तक का, जितने भी हमने शासक पढ़े। उसके बाद देखिए तीसवें नंबर का राजा आता है हरिचंद, कोई महत्वपूर्ण घटना नहीं है। अब आता है एक और महत्वपूर्ण शासक जिसके बारे में काफ़ी फैक्ट हम पढ़ने वाले हैं, वो आता है उद्यानचंद। देखिए उद्यानचंद जो था ये इकतीसवें नंबर का राजा था और ये गरुड़ ज्ञानचंद का पोता था। अब देखिए आपको ध्यान होगा, अभी हमने ऊपर पढ़ा गरुड़ ज्ञानचंद ने नीलू कठायत की हत्या करा दी।
अब उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा इसको दुख हुआ था। जब इसको पता चला कि इसके दादा ने क्या करा है, इसके दादा ने इतना बुरा काम किया है कि जो इतना बड़ा देशभक्त था, जिसने अपने दुश्मन को तो मार दिया और चाहता तो गरुड़ ज्ञानचंद को भी मार सकता था, लेकिन देशभक्त था, इसकी हत्या नहीं करी, उसके बावजूद ज्ञानचंद ने उसको मरवा दिया। तो ये काफ़ी आहत हुआ और अपनी पूरी ज़िंदगी इसने इसी बात का पश्चाताप करने में लगा दिया। किसने? उद्यान चंद ने। इसने क्या करा, एक साल का कर माफ़ कर दिया ताकि थोड़ा बहुत पश्चाताप कर ले। इसने उसके बाद देखिए एक महत्वपूर्ण घटना है कि इसने कत्यूरी राजा की बेटी से विवाह करी, कोई इतना महत्वपूर्ण पॉइंट नहीं है, ठीक है। तो इसने बेटी से विवाह कर लिया कत्यूरी राजा की। champawat के बालेश्वर मंदिर का इसने निर्माण कराया, ठीक है ना। बोला था ना ऊपर की पश्चाताप कर रहा है ये, तो पश्चाताप में इसने पूरे मंदिरों का निर्माण कराता रहा, जो भी चीज़ें थी। तो इसने champawat में बालेश्वर मंदिर का निर्माण कराया और बाद में इसी मंदिर का निर्माण या पुनर्निर्माण दोबारा से नए सिरे से निर्माण कौन कराता है, उद्योग चंद कराता है, ठीक है। तो इसने करा दिया। और दूसरा जो बालेश्वर मंदिर इसने बनाया था उसमें गुजरात का एक ब्राह्मण था कुंज शर्मा तिवारी, उसका महत्वपूर्ण योगदान था। तो आपको पूछा जा सकता है बालेश्वर मंदिर के निर्माण में किस ब्राह्मण का योगदान था, वो कौन था, कुंज शर्मा तिवारी। या ऐसे भी पूछा जा सकता है कि कुंज शर्मा तिवारी कहाँ से आया था, गुजरात से। किसके समकालीन था, ये उद्यान चंद के समकालीन था, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो उद्यान चंद ने क्या करा, अपने टाइम पर केवल अपने दादा का पश्चाताप करने में ये लगा रहा, ठीक है। इकतीसवें नंबर का ये राजा था। उसके बाद देखिए आत्मचंद आया, हरिहर चंद आया, कोई विशेष घटना इनके टाइम पे नहीं हुई। अब आता है चौंतीसवें नंबर का राजा विक्रमचंद। अब ये थोड़ा एक महत्वपूर्ण राजा है, क्यों? क्योंकि देखिए इसका एक ताम्र पत्र मिला है, कहाँ से, बालेश्वर मंदिर से। और उस ताम्रपत्र में क्या बोला गया है, किसके नाम का है वो, कुंज शर्मा तिवारी के जो नाम का है वो ताम्रपत्र है, ठीक है। यानी कि बालेश्वर मंदिर का जो कार्य था वो पूरा किसने करवाया, विक्रमचंद ने, ठीक है ना। उद्यान चंद का कार्य को पूरे करवाया और एक ताम्रपत्र वहां पर लिखवाया किसके नाम का, कुंज शर्मा तिवारी का। तो आपको ध्यान में रखना है कार्य को पूर्ण किसने करवाया वहां पर, विक्रमचंद ने। अब देखिए विक्रमचंद के बारे में बोला जाता है कि शुरुआत में तो ये धार्मिक था, बालेश्वर मंदिर का भी इसने निर्माण पूरा कराया, लेकिन जैसे जैसे इसका राज आगे बढ़ता गया ये राजा भोगविलासी होता गया, ठीक है ना। राजा की बुद्धि भ्रष्ट हो गई और इसके खिलाफ इसी के भतीजे ने क्या कर दिया, विद्रोह कर दिया, विक्रमचंद। तो आपको पूछा जाएगा भारती चंद ने किसके खिलाफ विद्रोह किया था, विक्रमचंद के खिलाफ इसने विद्रोह कर दिया और विक्रमचंद को हटाकर गद्दी पर बैठ गया भारती चंद। अब भारती चंद हमारे लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण शासक है क्योंकि ये Chand Vansh का पहला स्वतंत्र शासक है, ठीक है। अभी तक जितने भी Chand Vansh थे वो सब क्या थे, वो डोटी के राजा को टैक्स देते थे, लेकिन भारती चंद 35वें नंबर का राजा है, 1437 से लेकर 1450 तक गद्दी पर बैठा और ये Chand Vansh का पहला स्वतंत्र शासक है, ठीक है। अब देखिए क्या हुआ, जब ये गद्दी पर बैठा तो इसने बोला कि मैं डोटी को टैक्स नहीं दूंगा, मैं डोटी पर आक्रमण करूंगा। और आक्रमण के लिए इसको चाहिए थी एक बहुत विशाल सेना। इसने क्या करा, समस्त जातियों की एक सेना बनाई, यानी कि हर जाति से इसने जो महान महान जो बोलते थे कि योद्धा थे, जो पहलवान थे, योद्धा थे, सैनिक थे, सबको ये लेकर आया, ठीक है। तो प्रश्न बनता है समस्त जातियों की एक सेना बनाने वाला शासक कौन है पहला, वो है भारती चंद, ठीक है। जब इसने सेना बना ली तो फिर इसने डोटी पर आक्रमण कर दिया। डोटी पर उस समय बोला जाता है कि जयमल नाम का कोई शासक था, वो राज कर रहा था।
अब जब इसने जयमल पे आक्रमण कर दिया तो बारह वर्षीय युद्ध लड़ा, क्योंकि देखिए ये कौन था, भारती चंद। भारती चंद पहले मांडलिक राजा था ना, डोटी के राजा को टैक्स देता था, और किसी भी मांडलिक राजा के लिए अपने से ऊपर वाले राजा को हराना काफ़ी मुश्किल बात है। तो इसको बारह साल का युद्ध लग गया वहाँ पर। बारह वर्षीय युद्ध किसने लड़ा था, भारती चंद और डोटी के मध्य में ये हुआ था, ठीक है। पहला स्वतंत्र शासक, क्योंकि ये बारह वर्षीय युद्ध जीत गया था तो पहला स्वतंत्र शासक कौन बन गया, भारती चंद बन गया, ठीक है ना। अब ये किसी को भी टैक्स नहीं देगा। एक और महत्वपूर्ण घटना इसके टाइम पर हुई कि नायक जाति की उत्पत्ति हो गई। देखिए नायक जाति कैसे बनी, जो जो समय युद्ध लड़ रहा था, युद्ध चल रहा था, बारह वर्षीय युद्ध, तो उस समय जो सैनिक थे, Chand Vansh के जो सैनिक थे, इनके संबंध बनने लगे जो वहाँ की जो स्थानीय महिलाएं थी उनके साथ, उन्हीं से जो जो संतानें पैदा हुई उन्हीं को बोला गया नायक जाति, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है नायक जाति की उत्पत्ति किसके शासनकाल में हुई, भारती चंद के शासनकाल में। किस दौरान हुई, बारह वर्षीय युद्ध के दौरान हुई, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। उन स्त्रियों को क्या कहा जाता था, उन स्त्रियों को कटकाली बोला जाता था, ठीक है, जिनसे जिनके सैनिकों के संबंध बनने लग गए थे उन स्त्रियों को बोला जाता था कटकाली, ठीक है। अब देखिए भारती चंद ने जो ये बारह वर्षीय युद्ध लड़ा था, इसमें इसका जो प्रमुख सहयोग किया था वो किसने किया था, वो किया था इसके पुत्र रतन चंद ने। रतन चंद्र से काफ़ी प्रभावित हुआ था भारती चंद, तो इसने क्या करा, अपने जीते जी, देखिए चौदह सौ पचास में इसने गद्दी छोड़ दी थी। आपने अगर हम टाइम पीरियड देखें चौदह सौ पचास में गद्दी छोड़ दी, लेकिन मृत्यु कभी चौदह सौ इकसठ में। तो भारती चंद ने अपने जीते जी अपने पुत्र को रतन चंद को गद्दी पर बैठा दिया, ठीक है। और रतन चंद अब राजा बन चुका है कुमाऊं का, भारती चंद चला गया, ठीक है। अब देखिए रतन चंद का एक तामपत्र मिलता है खेती खान, ठीक है, champawat के खेती खान से इसका एक तामपत्र मिला है, किसका, रतन चंद का। रतन चंद से महत्वपूर्ण प्रश्न ये बनता है कि रतन चंद ने पहला चंदों का बंदोबस्त करवाया था, तो बंदोबस्त चंदों में पहला भूमि बंदोबस्त किसने करवाया था, रतन चंद ने करवाया था। क्योंकि देखिए भूमि काफ़ी बड़ी हो चुकी थी, क्योंकि जो भारती चंद था वो डोटी जीत गया था, सिरा जीत गया, सोर जीत गया, सभी राज्यों को उसने Chand Vansh में मिला लिया था। अब उसका क्या करना था, भूमि बंदोबस्त करना था। तो भूमि बंदोबस्त करने वाला पहला चंद शासक कौन है, वो है रतन चंद, ठीक है। ये आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है, भारती चंद का पुत्र जिसने उसको बारह वर्षीय युद्ध में काफ़ी मदद की वो कौन था, वो था रतन चंद, ठीक है। एक और चीज़, इसने डोटी से पुनः युद्ध किया और पुनः डोटी को जीता इसने। क्या हुआ देखिए, जैसे ही भारती चंद ने डोटी पर जीता, जो वहाँ का राजा था जयमल उसको हराया और वहाँ पर शाही वंश जो भी था, बमशाही जो भी राजा था उस समय, उसको गद्दी पर बैठाया। अब क्या हुआ, कुछ टाइम बाद जो मल वंश का ही दूसरा था एक और नागमल, इसने डोटी पर विद्रोह कर लिया और जो शाही वंश था उसको हटाकर अपने आप को राजा घोषित कर दिया। जब रतन चंद को यह पता चला कि नागमल ने वहाँ विद्रोह कर दिया है, तो डोटी में ये पुनः गया, नागमल को इसने हराया और वहाँ पर शाही वंश की इसने दोबारा से स्थापना कराई। किसने, रतन चंद ने। और फिर ये करा कि शाही वंश जो है अब ये कुमाऊं के अधीन होगा और कुमाऊं को टैक्स देगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर हो गया था पुनः डोटी के युद्ध में। आपको पूछा जाएगा डोटी में नागमल का विद्रोह किसके टाइम पर हुआ था, ये हुआ था रतन चंद के टाइम पर। इसने उसके बाद सोर जो परगना था उसको भी जीत लिया था, ठीक है, पिथौरागढ़ के साइड जो इलाका है।
अब देखिए रतन चंद के बाद, रतन चंद से इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गए, उसके बाद राजा बनता है सैंतीसवें नंबर का राजा, वो है कीर्तिचंद। देखिए कीर्तिचंद को बद्रीदत्त पांडे ने सबसे प्रतापी राजा बोला है चंद वंश का, ठीक है। और अगर हम बात करें मुगल इतिहासकारों की, तो मुगल इतिहासकारों ने बाज बहादुर चंद को सबसे प्रतापी राजा बोला है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको ध्यान रखना है बद्रीदत्त पांडे के अनुसार सबसे प्रतापी राजा कौन है, वो है कीर्तिचंद। ये चौदह सौ अट्ठासी को गद्दी पर बैठा, पंद्रह सौ तीन तक रहा। एक प्रश्न बनता है कि कीर्तिचंद के गुरु का नाम क्या था, तो इसके गुरु का नाम था नागनाथ, ठीक है। ये नाथ संप्रदाय से संबंधित था और बोला जाता है कि कीर्तिचंद के टाइम पर क्या हुआ था कि डोटी से आक्रमण हो गया कुमाऊं के ऊपर, ठीक है। और जब डोटी से आक्रमण हुआ तो जब ये जाने वाला था युद्ध में, तो इसके गुरु ने, नागनाथ ने इसको जाने से मना कर दिया और इसके सेनापति को एक चाबुक दिया, ठीक है ना, और उसको बोला कि ये चाबुक लेके जा, वहाँ पर इसको चलाना या जो भी युद्ध में जाना, डोटी का राजा हार जाएगा या वहाँ से भाग जाएगा। हुआ भी वैसे ही, राजा को कीर्तिचंद को युद्ध में जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, ठीक है। तो इसलिए इसका गुरु था ये नागनाथ। और काफ़ी महत्वपूर्ण घटना इसके बाद की क्या है कि ये प्रथम चंद शासक है जिसने गढ़वाल पर आक्रमण किया था। तो आपको प्रश्न बनता है गढ़वाल पर आक्रमण करने वाला पहला चंद शासक कौन है, वो है कीर्तिचंद। इसने अजय पाल के ऊपर आक्रमण किया था और अजय पाल को इसने हराया था। और हराने के बाद इसने कुमाऊं और गढ़वाल का जो बॉर्डर था वो किसको निर्धारित किया था, देघाट को इसने निर्धारित कर दिया था, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है चंद वंश पर, कुमाऊं पे चंद वंश का पहला शासक जिसने गढ़वाल पर आक्रमण किया वो कौन था, वो था कीर्ति चंद, ठीक है। अब देखिए कीर्ति चंद के बाद कीर्ति चंद सैंतीसवें नंबर का राजा है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। कीर्ति चंद कौन से नंबर का राजा है, सैंतीसवें नंबर का राजा है। जो महत्वपूर्ण राजा है इनके आपको नाम भी याद रखने हैं, उनके नंबर भी याद रखने हैं और टाइम पीरियड भी। अब देखिए इसके बाद क्या हुआ, उनतालीसवें नंबर का ताराचंद आया। ताराचंद भी एक महत्वपूर्ण, आगे इसका एक पॉइंट आएगा, ठीक है। अब देखिए माणिकचंद, चालीसवें नंबर का आया माणिकचंद। माणिकचंद के टाइम पर क्या हुआ, दिल्ली में आपको पता है कि सूर्यवंश की स्थापना हो गई थी, हुमायूं हार चुका है यहाँ पर, ठीक है, जिसका टाइम पीरियड है। सूर्यवंश का एक विद्रोही था खवास खां, वो भागकर आ गया कुमाऊं में और उसको शरण किसने दी, माणिकचंद ने। तो पूछा जाता है पेपर में कि सूर्यवंश के विद्रोही खवास खां को किसने शरण दी थी, तो वो था माणिकचंद, ठीक है। पंद्रह सौ तैंतीस से पंद्रह सौ बयालीस में चंद वंश का चालीसवां राजा। और इसका जो उल्लेख किया गया है, इसका उल्लेख जो अब्दुल्ला है उसकी किताब है तारीख ए दाऊदी, उसमें इसका उल्लेख किया गया है, ठीक है। तारीख ए दाऊदी किताब में किस चंद राजा का उल्लेख है, वो है माणिकचंद, ठीक है। माणिकचंद के बाद देखिए जो महत्वपूर्ण राजा आया वो आया हमारा भीष्मचंद। अब देखिए भीष्मचंद जब राजा बना तो बोलते हैं कि काफ़ी उम्र दराज ये राजा था, काफ़ी उम्र इसकी हो चुकी थी, पचपन साठ साल का ये राजा था भीष्मचंद। इसने जो ताराचंद था, चंद वंश का उनतालीसवां राजा, हमने ऊपर इसका नाम देखा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चंद वंश के उनतालीसवें राजा का एक बेटा था बालो, उसने उसको गद्दी मतलब उसको इसने गोद ले लिया, किसको, बालो को। बाद में यही बालो क्या बनेगा, बालो कल्याण चंद बनेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसने बालो कल्याण चंद को गोद ले लिया, बालो को, और इसने क्या करा, अपनी राजधानी आलमगीर ले जाने के इसने बारे में सोचने लगा ये, और वहाँ पर इसने एक किले का निर्माण कराया, खगमरे का किले का निर्माण। तो आपको प्रश्न बनता है खगमरा किले का निर्माण किसने कराया था, वो कराया था राजा भीष्मचंद ने, और ये चंद वंश का तैंतालीसवां राजा है, पंद्रह सौ पचपन से पंद्रह सौ साठ।
अब ये अपनी राजधानी इसने ट्रांसफ़र तो कर दी थी, लेकिन ये स्थापित नहीं कर पाया पूर्ण तरीके से, ये उसको बना नहीं पाया वहाँ पर, क्योंकि बीच में इसकी हत्या कर दी गई। जो खस सरदार था, कहीं पर इसको गजूबा या खज वडिंगा भी इसको बोला गया है, तो उसने इसकी हत्या कर दी भीष्मचंद की, ठीक है। तो भीष्मचंद की हत्या किसके द्वारा कर दी गई? खज वुडिंगा या फिर गजुबा नाम का एक कोई खस था, उसने इसकी हत्या कर दी। तो ये अपनी राजधानी को बना नहीं पाया वहाँ पर, ठीक है ना। मतलब ट्रांसफ़र तो कर दी थी इसने, प्रोसेस तो शुरू कर दी थी, लेकिन फाइनली स्थापित नहीं कर पाया। स्थापित कौन करता है? इसका पुत्र बालो कल्याण चंद। अब बालो कल्याण चंद के बाद जितने भी चंद शासक आएंगे, इनसे काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं। अभी तक देखिए हमने तैंतालीस राजा पढ़े, लेकिन तैंतालीस में से हमने मुश्किल से सात से आठ राजा ही देखे जिनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट थे। अब यहाँ से लगभग हर राजा के बारे में आपको महत्वपूर्ण फैक्ट मिलेंगे। देखिए चवालीसवें नंबर का राजा बना बालो कल्याण चंद। इसके टाइम की महत्वपूर्ण घटना अल्मोड़ा स्थापना हो गई, अल्मोड़ा यानी कि राजधानी बन गया। तो अल्मोड़ा चंद वंश की कब राजधानी बना? ये बना पंद्रह सौ तिरसठ में। किसके टाइम पर? बालो कल्याण चंद के टाइम पर, ठीक है फ्रेंड। कल्याण चंद चतुर्थ भी इसको बोला जा सकता है, क्योंकि अगर आप ऊपर देखेंगे, अगर आप वीडियो को रिवाइंड करें तो ऊपर आप देखेंगे कल्याण चंद प्रथम भी आया है, द्वितीय भी आया है, तृतीय भी आया है, ये कल्याण चंद चतुर्थ है, ठीक है। तो इसने अल्मोड़ा में स्थापना हो गई पंद्रह सौ तिरसठ में। नेल पोखर में महल इसने बना दिया। तो नेल पोखर में महल का निर्माण किसने कराया? कल्याण चंद ने कराया, बालो कल्याण चंद ने। और जिसको अभी क्या बोला जाता है वर्तमान में पलटन बाजार के इसको नाम को नाम से इसको जाना जाता है। दूसरी महत्वपूर्ण घटना इसके टाइम पर क्या हुई, इसने गंगोली के जो मणकोटी राजा था नारायण चंद, उसको इसने हराया था। देखिए नारायण चंद और गंगोली, इसका काफ़ी महत्वपूर्ण संबंध है चंदवंश के साथ। देखिए गंगोली जो था ये रामगंगा और सरयू नदी के बीच में पड़ता है ये क्षेत्र, और यहाँ पर राज कर रहा था नारायण चंद, ठीक है। आपको पता है बालो कल्याण चंद के बाद इसका बेटा रुद्रचंद गद्दी पर बैठेगा, और रुद्रचंद का एक प्रमुख सेनापति था पुरुषोत्तम पंत। तो उसी का संबंध कहाँ से है? गंगोली से है। बोला जाता है कि गंगोली में एक राजा था करमचंद। तो करमचंद की क्या हुआ, इसके सैनिकों ने या इसके जो दरबार में रहते थे उस समय करमचंद के टाइम पर, या गंगोली में आप बोलें तो उप्रेती और पंत, उप्रेती और पंत के बीच आपस में डेली लड़ाई होती रहती थी। और इसी लड़ाई के बीच में जो उप्रेती समुदाय के लोग थे इन्होंने राजा करमचंद की हत्या करवा दी, और जो पंत थे उनको जब ये पता चला, ठीक है, करमचंद का एक बेटा था, उस बेटे को जो रानी थी उसने पंत ब्राह्मणों को दे दिया, इन जो पंत थे उनके पास दे दिया। और बाद में बोला जाता है कि वही पंत जो उसका बेटा था वही बाद में क्या बना, पुरुषोत्तम पंत बना, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं इसलिए आपको ध्यान में रखना है कि गंगोली में किसने अधिकार जमाया था, वो था बालो कल्याण चंद। नारायण चंद को इसने हराया था और मणकोटी राजा था ये वहाँ का। और चीज़ क्या हुई, देखिए बालो कल्याण चंद ने एक डोटी में उस समय जो राज कर रहा था हरिमल, हरिमल की बहन के साथ बालो कल्याण चंद ने शादी करी। ये बहुत ही महत्वपूर्ण घटना थी, ठीक है। अब देखिए हरिमल है डोटी का राजा, और डोडी के अधीन आते हैं सोर और सिरा, ठीक है। जो डीडीहाट का इलाका है, जो पिथौरागढ़ का इलाका है, वो किसके अधीन आते हैं? हरिमल के। जब कल्याण चंद ने इसकी बहन से शादी कर ली तो इसने अपनी बीवी को कहा कि यार शादी तो हो गई, अब मुझे दहेज में क्या चाहिए? मुझे दहेज में सीरा राज्य चाहिए। कौन सा चाहिए? सिरा राज्य, जो डीडीहाट का इलाका है वो इसको चाहिए था। लेकिन हरिमल ने क्या करा, हरिमल ने सिरा राज्य देने से मना कर दिया कि मैं सिरा तो नहीं दूंगा, तुझे चाहिए तो तू क्या ले ले, तो सौर राज्य ले ले। तो हरिमल ने इसको सौर राज्य दे दिया दहेज में, लेकिन सिरा नहीं दिया। अब क्या हुआ, बालो कल्याण चंद के मन में थोड़ी सी वो रह जाती है ना टीस कि यार मेरे को सिरा चाहिए था, सौर मिला। वही बातें रानी के मन में भी थी। अब बालो कल्याण चंद की मृत्यु हो जाती है चौदह पंद्रह सौ अड़सठ में। इसका सपना जो था सिरा जीतने का वो पूरा करेगा अब रुद्रचंद। रुद्रचंद ये भी प्रतापी राजा था चंद वंश का, पैंतालीसवां राजा है, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। पंद्रह सौ अड़सठ में गद्दी पर बैठा, पंद्रह सौ सत्तानवे तक गद्दी पर ये बैठा रहा। अब देखिए इसके टाइम की महत्वपूर्ण घटनाएं, उनको हम एक एक करके पढ़ते हैं, छोटी छोटी बातें हैं उनको देखते हैं। देखिए हुसैन खान टुकड़िया ने तराई क्षेत्र पर अधिकार कर लिया। किसके टाइम पर कहा था? हुसैन खान ने किसके टाइम पर तराई पर आक्रमण किया या अधिकार किया, वो कौन था? रुद्रचंद। देखिए हुसैन खान टुकड़िया जो था ये बोलता था कि मुगल के दरबार में या मुगल सेनापति से संबंधित है ये, ठीक है, तो मुगलों का ही सेना, ये सेनापति आप इसको बोल सकते हैं। जब अकबर को पता चला, ये क्या करता था हुसैन खान टुकड़िया, ये पहाड़ों में जाता था, लूटपाट मचा के वापस आ जाता था। जब अकबर को पता चला कि ये ऐसे ऐसे काम कर रहा है यहाँ पर, अकबर ने इसको दिल्ली बुलाया। किसको? हुसैन खान टुकड़िया को। अब क्योंकि ये पहाड़ों में जाता था, आक्रमण करता था, तो पहाड़ वाले भी ऊपर से तीर चलाते थे, तो इसको भी ऐसे ही कोई तीर लगा हुआ था, तो घायल तो ये पहले से ही था, दिल्ली जाते ही इसकी मृत्यु भी हो गई। जैसे ही ये दिल्ली गया, इसके दिल्ली जाते ही तराई पर अधिकार किसने कर लिया? रुद्रचंद ने कर लिया, ठीक है। अब जैसे ही रुद्रचंद ने तराई पर अधिकार कर लिया और जब ये बात दिल्ली पहुंची, मुगल दरबार में पहुंची, तो मुगल सेना वहां से निकल पड़ी रुद्रचंद से लड़ने के लिए। और जब ये सेनाएं वापस में आपस में सामने आमने सामने आ गई, तो रुद्रचंद की सेना एक तरफ, एक तरफ मुगलिया सेना। तो रुद्रचंद ने एक प्रस्ताव रखा कि यार पूरी सेना को नहीं लड़ाते हैं, अपना एक ऑफिसर भेजो, हम इधर से एक आदमी आता है, दोनों आपस में लड़ेंगे, जो जीता तराई उसका। तो भाई मुगल सेना वाले ने मान लिया उसकी बात को। इधर से रुद्रचंद खुद आया और रुद्रचंद ने उधर से जो भी मुगल वंश का आया था, मुगल सेना, सेना से जो आया था, उसको रुद्रचंद ने हरा दिया, ठीक है। और इसके बाद जब ये बात अकबर को पता चली तो अकबर काफ़ी प्रभावित हुआ कि ऐसा कौन सा राजा है जो जितना बहादुर है। तो अकबर ने इसको बुलाया हुआ भेजा फिर, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो अकबर के साथ इसकी भेंट जो होती है वो कहाँ होती है? लाहौर में होती है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, ठीक है ना। दिल्ली में नहीं होती है इनकी भेंट, कहाँ होती है? लाहौर के अंदर पंद्रह सौ अट्ठासी में इसकी भेंट होती है अकबर से, ठीक है। जब ये अकबर के पास गया, खाली हाथ तो जाता नहीं, तो तिब्बती याक, कस्तूरी और घोड़े ये आदि लेकर गया अकबर के लिए। तो आपको पूछा जाएगा अकबर को तिब्बती याक देने वाला चंद शासक कौन था? वो कौन था? वो था रुद्रचंद, ठीक है। जब यह वहाँ गया तो अकबर इससे मिला, काफ़ी प्रभावित तो था ही, अकबर ने उसको नागौर की लड़ाई में भेज दिया। आपको पूछा जाता है किस चंद शासक ने अकबर के कहने पर नागौर की लड़ाई में हिस्सा लिया था, वो कौन था? रुद्रचंद, ठीक है। या फिर अकबर के कहने पर रुद्रचंद ने किस लड़ाई में हिस्सा लिया? वो था नागौर की लड़ाई में, ठीक है। जब ये वहाँ से वापस आया, वहाँ भी इसने काफ़ी वीरता दिखाई, किसने? रुद्रचंद ने। तो अकबर इससे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुआ और अकबर ने रुद्रचंद को तराई का जमींदार नियुक्त कर दिया, ठीक है। आपको पूछा जाता है कि सबसे पहले तराई का जो जमींदार था वो किसको बनाया गया? रुद्रचंद को मिला था ये, ठीक है, मुगलों के द्वारा अकबर ने इसको बना दिया। अब इसने क्या करा, तराई भाबर का पक्का इंतजाम इसने शुरू करा। तो तराई भाबर का पक्का इंतजाम करने वाला पहला चंद शासक कौन था? वो था रुद्रचंद, क्योंकि इसको ऑफिशियली मिल चुका था अब मुगलों से। इसने रुद्रपुर नामक एक नगर वहां पर बसाया। और महत्वपूर्ण फैक्ट आते हैं, देखिए बीरबल के साथ इसके मधुर संबंध थे। देखिए आपको इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि बीरबल के साथ मधुर संबंध थे या बीरबल के पुत्र के साथ मधुर संबंध थे, ठीक है। क्योंकि इसने क्या करा, इसने बीरबल को या बीरबल के पुत्र को अपना पुरोहित नियुक्त किया था। तो बीरबल या बीरबल के पुत्र को पुरोहित नियुक्त करने वाला चंद शासक कौन था? वो था रुद्रचंद, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। तो केवल आपको इतना बात ध्यान रखनी है, बीरबल आए चाहे बीरबल का पुत्र आए, किसके साथ संबंध थे उसके? रुद्रचंद के साथ उसके संबंध थे। अब देखिए एक महत्वपूर्ण घटना इसके टाइम की और है, वो है इसका सेनापति पुरुषोत्तम पंत। देखिए अभी हमने पीछे गंगोली वाली बात पढ़ी, पुरुषोत्तम पंत आ गया। अब देखिए इसकी जो माँ थी रुद्रचंद की, यानी कि बालो कल्याण चंद की पत्नी, वो इसको याद दिलाती थी, रहती थी कि यार तुझे सिरा राज्य भी जीतना है क्योंकि तेरे पापा का वो सपना था, ठीक है। तो इसने क्या करा, रुद्रचंद ने कई बार सिरा राज्य पर आक्रमण किया, लेकिन हरिमल जो वहाँ का शासक था डोटी का, उसने हर बार इसको हराया। हरिमल हार नहीं रहा था। रुद्रचंद परेशान हो गया कि यार मैं कैसे जीतूंगा सिरा को। तो उसने फिर अपने राज्य में खोज कराया कि कोई प्रतापी या कोई जैसा लाओ जिसको जो काफ़ी बहादुर हो। उस समय इसकी काफ़ी चर्चाएं शुरू हो चुकी थी पुरुषोत्तम पंत की, ठीक है। तो रुद्रचंद ने पुरुषोत्तम पंत को बुलावा भेजा कि दरबार में उपस्थित हो जाए, ठीक है। तो पुरुषोत्तम पंत ने जो बुलावा आया था रुद्रचंद का उसको अनदेखा कर दिया, वो नहीं गया मिलने के लिए। फिर क्या हुआ, जब ये नहीं गया तो रुद्रचंद ने इसके ऊपर एक लाख रुपए का जुर्माना ठोक दिया। अब इसने बोला कि यार मैं एक लाख रुपए तो दे नहीं पाऊंगा। ये दूसरी बार दरबार में गया और बिल्कुल वैसे हालत में गया, बोलते हैं ना कि खस्ता हाल में गया, बिल्कुल फटे खटे कपड़े पहन के गया। राजा को बोला कि मैं एक लाख रुपए तो दे नहीं सकता, अब मैं आपको दो चीज़ें करा के दे सकता हूँ, एक मैं आपको सिरा राज्य जिता कर दे सकता हूँ और दूसरा मैं आपको बधाड़गढ़ का भी जिता कर दे दूंगा। ये दोनों मैं आपको जिता दूंगा, बदले में आप मेरा एक लाख रुपया माफ़ कर दो। तो इसका सुनकर पुरुषोत्तम पंत की ये बातें सुनकर रुद्रचंद काफ़ी खुश हुआ, क्योंकि उसको तो केवल सिरा चाहिए था, लेकिन साथ में बधाड़गढ़ भी मिल रहा था, तो रुद्रचंद मान गया, ठीक है। अब क्या हुआ, इसने सिरा पर आक्रमण किया और सिरा को इसने जीत लिया। देखिए पुरुषोत्तम पंत को भी कई मशक्कत करनी पड़ी थी सिरा राज्य को जीतने के लिए, लेकिन अंततः इसने क्या करा, पूरे सिरा को चारों तरफ से घेर लिया, बिल्कुल ही बोलते हैं ना कि ब्लॉक कर दिए सारे रास्ते अंदर जाने के। जो वहाँ राजा था हरिमल, वो भागकर कहाँ चला गया, वो चला गया डोटी, और सिरा राज्य पर कब्जा किसका हो गया, रुद्रचंद का हो गया, ठीक है। तो सिरा राज्य को जिताने में महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई, वो था पुरुषोत्तम पंत। उसके बाद इसने जो अपना दूसरा वचन दिया था कि मैं आपको बधाणगढ़ भी जीत के दूंगा, ये वहां जीतने के लिए गया, जिसको ग्वालदम का युद्ध भी बोलते हैं, ठीक है फ्रेंड्स।
ग्वालदम का युद्ध और बधाणगढ़ का युद्ध कब होता है? 1581 में होता है और ये होता है बलभद्र शाह, सुकालदेव और रुद्रचंद के बीच में, ठीक है। और इसी युद्ध में इसका सेनापति जो ये था पुरुषोत्तम पंत, ये मारा जाता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, पुरुषोत्तम पंत किस युद्ध में मारा जाता है? वो है ग्वालदम का युद्ध या बधाणगढ़ का युद्ध 1581 में, जिसमें गढ़वाल नरेश था बलभद्र शाह, कत्यूरी राजा था सुकालदेव। इसको अंतिम कत्यूरी राजा भी बोला जाता है, जिसकी हत्या कौन करता है? फिर रुद्रचंद करता है। देखिए जब इस युद्ध में पुरुषोत्तम पंत मारा गया और इसमें जब पता चला रुद्रचंद को कि सुकाल देव ने मदद की है बलभद्र शाह की, तो फिर ये हो गया पागल। कौन? रुद्रचंद। उसने सुकाल देव को पकड़वा दिया और फिर पकड़ाने के बाद बोलते हैं कि इसकी हत्या उसने करवा दी थी बाद में। क्योंकि देखिए यहाँ पे भी एक छोटी सी कहानी है कि सुकाल देव का एक दोस्त था जिसका नाम था रातू बोरा, वो रुद्रचंद के दरबार में रहता था और उसने उसके कहने पर रुद्रचंद ने रातू इसको सुकाल देव को छोड़ दिया था, ठीक है। रातू बोरा ने कहा था कि आप इसको अभी छोड़ दो, मैं आपको बाद में छः महीने बाद सुकाल देव को या तो दोबारा पकड़ के दे दूंगा या साढ़े नौ हज़ार रुपये दे दूंगा या फिर ढाई सौ कैदी दे दूंगा। तो इसको छोड़ दिया उसने। लेकिन छः महीने बाद जब इसको पता चला रुद्रचंद को कि सुकाल देव और रातू बोरा दोनों मिलकर प्लान बना रहे हैं कि हम किसको मार दें, हम रुद्रचंद को ही मार देते हैं, तो सुकाल देव की इसने हत्या करवा दी, ठीक है। यह भी आपको ध्यान में रखना है। तो प्रश्न बनता है, अंतिम कत्यूरी शासक सुकाल देव की हत्या किसने करवाई? वो कौन था? रुद्रचंद। फ्रेंड्स अभी सारे पॉइंट को आप नोट डाउन करते हुए चलिए, बहुत ही मेहनत से मैंने इस वीडियो को बनाया है, बहुत ही मेहनत से इस PDF को बनाया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप इसको नोट करते हुए चलिए और आपसे रिक्वेस्ट, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब देखिए इसने अंतिम शासक कत्यूरी उसको भी मार दिया सुकाल देव को। इसके साम्राज्य का जो वर्णन मिलता है रुद्रचंद का, वो मिलता है विलियम फिंच जो एक विदेशी था उसके टाइम से, ठीक है। तो विलियम फिंच जब यहाँ पर आया तो यहाँ का राजा कौन था? रुद्रचंद। और गढ़वाल पे कौन राज कर रहा था उस समय? मानशाह, ठीक है। इसने क्या करा, युवाओं को संस्कृत शिक्षा के लिए, देखिए शिक्षा के क्षेत्र में भी इसने काफ़ी काम किए, उनको संस्कृत सिखाने के लिए इसने बनारस भेजा, कश्मीर भेजा, ठीक है। प्रश्न बनता है किस चंद शासक ने युवाओं को संस्कृत सीखने के लिए कश्मीर भेजा या बनारस भेजा, वो कौन था? रुद्रचंद। इसने एक किताब भी लिखी है जिसका नाम है धर्म निर्णय। धर्म निर्णय नामक पुस्तक किसने लिखी है? ये लिखी है रुद्रचंद ने। अल्मोड़ा में मल्ला महल का निर्माण भी किसने करवाया? तो अल्मोड़ा के अंदर जो मल्ला महल है उसका निर्माण भी रुद्रचंद ने करवाया है, ठीक है। ये कब बोला है अजय सिंह रावत ने। लेकिन कहीं कहीं पर देखिए बजरत पांडे भी यही बोलते हैं कि मल्ला महल रुद्रचंद ने बनवाया, लेकिन कहीं कहीं पर कल्याण चंद भी दिया गया है। अब ऑप्शन देख लीजिएगा, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको टिक करना है, लेकिन बनाया किसने था? रुद्रचंद ने ही बनाया था, ठीक है। इसके प्रमुख जो पुत्र थे उनके हैं दो पुत्र प्रमुख हैं, कौन कौन से? एक है शक्ति गुसाई जिसको कुमाऊं का धृतराष्ट्र बोला जाता है। क्यों? क्योंकि ये जन्म से ही अंधा था, इसीलिए इसको कुमाऊं का धृतराष्ट्र बोला जाता है। ये इसका बड़ा बेटा था और छोटा बेटा था लक्ष्मीचंद। अब क्योंकि ये अंधा था, ये तो राजा बन नहीं सकता था, तो राजा कौन बना? लक्ष्मीचंद राजा बना, ठीक है।
अब देखिए लक्ष्मीचंद पंद्रह सौ सत्तानवे को गद्दी पर बैठ गया, 1621 तक ये गद्दी पर बैठा रहा। अब इसके टाइम पर क्या हुआ, ये मानशाह का समकालीन था, कौन? लक्ष्मीचंद। अब देखिए इसका बड़ा भाई था कौन, इसका बड़े भाई का नाम था शक्ति गुसाई। शक्ति गुसाई भले ही जन्म से अंधा था, लेकिन वो ज्वाला देवी का बहुत ही बड़ा भक्त था। उसने काफ़ी भक्ति करी, काफ़ी उसने प्रार्थनाएं करी देवी से कि उसको आंखें मिल जाएं, वो देख सके। लेकिन वो देख तो नहीं पाया, लेकिन उसको इतना ज्ञान हो गया था कि वो भूमि की नाप कर सकता था, राज्य प्रबंधन का उसको पूरा ज्ञान हो चुका था। तो लक्ष्मीचंद के टाइम पर जितनी भी प्रशासनिक व्यवस्था थी वो सब कौन चलाया करता था, शक्ति गुसाई ही चलाता था, ठीक है। शक्ति गुसाई ने ही राज्य में क्या करा, जो जिलों के जो नाप है उनको कराया उसने, परगने हैं जितने भी राज्य के अपने, उनकी उसने सरहदों को ठीक करवाया, ठीक है। जितने भी प्रकार के कर थे, चाहे वो सिरती कर हो, ज्यूली कर हो, भात कर, कूत कर, ये सारे किसने लगवाए, ये सब लगवाए शक्ति गुसाई ने, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। और एक और चीज़ उसने कराई कि जब फौज में भर्ती होने के टाइम पर जो भर्ती होने वाला है उसकी परीक्षा लेने का भी प्रबंध किसने शुरू किया, वो भी शक्ति गुसाई ने शुरू किया था। तो वास्तविक प्रशासन कौन चलाता था, शक्ति गुसाई चलाता था। अब बात करते हैं लक्ष्मीचंद की। लक्ष्मीचंद मानशाह का समकालीन था और इसने गढ़वाल पर सात बार आक्रमण किया और सातों बार ये हारा। तो सात बार आक्रमण करने वाला शासक कौन है, वो है लक्ष्मीचंद, सातों बार हारा। कहाँ से ये आक्रमण करता था, श्यालबुंगा का किला है। पूछा जाता है किस चंद शासक का संबंध श्यालबुंगा का किले से है, तो वो है कौन, लक्ष्मीचंद। इसको लखुली बिराली के नाम से भी जाने जाने लगा। आपको प्रश्न बनता है लखुली बिराली के नाम से किस चंद शासक को जाना जाता है, वो कौन है, वो है लक्ष्मीचंद, ठीक है। अब देखिए सात बार ये हार चुका था। फिर बोलते हैं कि 1602 के करीब इसने क्या कराया, बागनाथ मंदिर है जो, उसका इसने निर्माण कराया या पुनर्निर्माण कराया इसने, ठीक है ना। तो बागनाथ मंदिर है उसका पुनर्निर्माण कराया, काफ़ी प्रार्थना प्रार्थनाएं की और उसके बाद इसने पुनः से आक्रमण किया गढ़वाल के ऊपर आठवीं बार। और इस बार इसने गढ़वाल का एक सेनापति था खतड़ सिंह, उसको इसने मार दिया और इस विजय को अपनी इसने इतना बड़ा बना के दिखाया कि कुमाऊं में खतड़वा त्यौहार की शुरुआत हो गई। तो प्रश्न बनता है कुमाऊं में खतड़वा त्यौहार किसके काल से शुरू हुआ, तो ये लक्ष्मीचंद के टाइम से शुरू हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। इसके टाइम पे देखिए दो कचहरियों का निर्माण किया गया, न्योवावली और बिष्टावली। तो आपको पूछा जाता है कि चंद काल में न्योवावली और बिष्टावली क्या थी, तो ये दोनों कचहरियाँ थी, ठीक है फ्रेंड्स। अगला है लक्ष्मीचंद कि इसका वर्णन जहांगीर से, देखिए इसने जहांगीर से भी भेंट करी और इसका वर्णन तुजू के जहांगीरी में भी है। तुजू के जहांगीरी जहांगीर की एक आत्मकथा है और उसके अंदर किस चंद शासक का नाम है, वो है लक्ष्मीचंद का, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। लक्ष्मीचंद का नाम है किसके अंदर, जहांगीर नामा में या तुजुक ए जहांगीरी में। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से क्या होगा, Chand Vansh का अब थोड़ा सा हिलना शुरू हो जाएगा। देखिए बोला जाता है लक्ष्मीचंद के 21 बेटे थे, लेकिन हमें केवल चार बेटों के बारे में पढ़ना है। वो कौन कौन है, दिलीप चंद, त्रिमल चंद, नारायण चंद और नीला गुसाई। इन चारों के आगे आगे आपको काफ़ी महत्वपूर्ण इनके पॉइंट्स हैं, आपको ध्यान में रखना है। तो लक्ष्मीचंद के ये चार बेटे थे।
सबसे बड़ा बेटा था दिलीप चंद, तो दिलीप चंद गद्दी पर बैठ गया। अब देखिए दिलीप चंद जो था ये क्षय रोग से मरने वाला चंद शासक था। क्षय रोग यानी कि टीबी से मरने वाला ये चंद शासक था। आपको पूछा जाता है किस चंद शासक की मृत्यु क्षय रोग से होती है, वो कौन था? दिलीप चंद। देखिए इसके बारे में भी एक कहानी है, बोली जाती है। देखिए मैंने आपको पीछे भी बताया कि गंगोली में किनका युद्ध चलता रहता था आपस में हमेशा, पंत और उप्रेती का। तो बोला जाता है उनमें से ही कोई उप्रेती था, वो प्रयाग गया और प्रयाग में जाकर उसने आत्महत्या कर ली, ये कहते हुए कि मुझको अगले जन्म में ऐसा बनाना कि मैं पंतों से, जो पंत हैं वहाँ के, उनसे बदला ले सकूँ। बोलते हैं कि उस समय अगर कोई ऐसा करता था ना, प्रयाग जाता था वहाँ पर जाके आत्महत्या कर ले, उसकी जो अंतिम इच्छा थी वो पूरी होती थी। तो ये वहाँ गया कोई उप्रेती, वहाँ जाकर उसने आत्महत्या कर ली। अगले जन्म में बोला जाता है कि दिलीप चंद उसी का रूप लेकर आया था, ठीक है। तो दिलीप चंद ने क्या करा, आते ही जितने भी पंत थे उनके ऊपर अत्याचार करने इसने शुरू कर दिए। एक पंत था जैता पंत के नाम से, उसने एक निर्दोष था, उसकी हत्या दिलीप चंद ने करवा दी और अपने महल के बगल में उसकी चिता भी जलवा दी। तो बोला जाता है कि उसी चिता का धुआं इसको लगा और क्षय रोग से इसकी मृत्यु हो गई। तो आपको ध्यान रखना है क्षय रोग से मरने वाला चंद शासक कौन था, वो था दिलीप चंद, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए दिलीप चंद के बाद क्या हुआ, दिलीप चंद के आपको पता है तीन भाई और हैं, कौन कौन से, त्रिमल चंद भी है, नारायण चंद है, नीला गुसाई। वो राजा नहीं बने, उसका बेटा दिलीप चंद का बेटा विजय चंद राजा बन गया, ठीक है। और उसके देखिए विजय चंद तो छोटा ही है उस समय, ज़्यादा बड़ा तो है नहीं, ना समझ भी है। उसके टाइम पे वास्तविक शक्ति जो चली गई वो चली गई शकराम कार्की, पीरू गुसाई और विनायक भट्ट के हाथों में, ठीक है। तो इन तीनों के हाथों में ये शक्तियाँ चली गई। अब इन तीनों ने क्या करा, विजय चंद को भड़काना शुरू कर दिया कि तेरे जो तीन तीन चाचा हैं कभी भी कोई भी तेरे से शक्ति ले लेगा, अपना राजा अपना वापस ले लेगा। इसने क्या करा, फिर इन तीनों के कहने पर अपने चाचा नीला गुसाई की आंखें निकलवा दी, ठीक है। ये भी आपको ध्यान में रखना है नीला गुसाई, क्योंकि आगे जाकर इसकी भी एक कहानी आपको सुनाई देगी, क्योंकि इसी का बेटा आगे जाकर बाज बहादुर चंद राजा बनता है, ठीक है, वो भी हम आगे पढ़ेंगे। तो देखिए इसने नीला गुसाई की आंखें निकलवा दी। उसके बाद बोला जाता है कि नीला गुसाई की मृत्यु हो गई थी और इसने अपने दूसरे दो दो चाचा थे नारायण चंद और त्रिमल चंद, दोनों को भी मारने के इसने आदेश दे दिए इनके कहने पर। तो नारायण जो त्रिमल चंद था ये भाग गया गढ़वाल और नारायण चंद भाग गया डोटी। तो आपको ध्यान रखना है, प्रश्न बनता है त्रिमल चंद को शरण देने वाला गढ़वाल का शासक कौन है, वो है श्याम शाह। या फिर श्याम शाह के काल में किस चंद शासक ने गढ़वाल में शरण ली थी, वो कौन था, त्रिमल चंद, ठीक है। अभी राजा नहीं था, अभी बिल्कुल वैसे ही गया था, भगोड़े के टाइप पे गया था वहां से, क्योंकि इसको मारने का ऑर्डर दे चुका था विजय चंद। श्याम शाह के दरबार में इसने शरण ले ली, नारायण चंद ने डोटी में शरण ले ली। अब क्या हुआ, विजय चंद ने जो मल्ला महल है अल्मोड़ा में, वहाँ पर उसने मल्ला महल के दरवाजों का निर्माण कराया, ठीक है। अब जब इनको लगा, ये जो सकराम कार्की हैं, वीरू पीरू गुसाई और विनायक भट्ट, इनको लगा कि यार ये राजा तो आप अपने मन का कर रहा है, हमारे किसी काम का रहा नहीं, तो उसने फिर विजय चंद को क्या करा, इन तीनों ने षड्यंत्र करके मरवा दिया। बोला जाता है इसके खाने में जहर मिला दिया था, रसोइये से मिलकर इसके खाने में जहर मिलाकर इन्होंने इसको मार दिया।
ठीक है। अब देखिए जब ये बात पता चली कि राजा को मार दिया गया है षड्यंत्र के द्वारा, तो फिर ये बात जब पता चली, जो मैंने आपको शुरुआत में बताया था ना कि समाज को या पूरे राज्य को दो धड़ों में बांटा गया था, ठीक है, मेहर और फर्त्याल। जब ये बात इनको पता चली तो मेहर धड़े के जो लोग थे ये गए गढ़वाल में, किसको लाने के लिए? त्रिमल चंद को लाने के लिए। और जो फर्त्याल धड़ा था ये गया डोटी नारायण चंद को लाने के लिए, ठीक है। बस वहाँ पे यही था कि रेस थी, जो पहले पहुँच जाता राजा वो बन जाता। तो मेहर लोग गढ़वाल जल्दी पहुँच गए और गढ़वाल से वो त्रिमल चंद को लेकर आ गए, ठीक है। तो गढ़वाल से त्रिमल चंद आ गया और कुमाऊं की गद्दी पर बैठ गया। नारायण चंद भी पहुंच चुका था, लेकिन सुयाल नदी के तट पर वो जैसी पहुंचा वैसे ही उसे खबर मिली कि त्रिमल चंद का राज्याभिषेक हो चुका है, तो वो वहीं से वापस लौट गया। कौन? नारायण चंद। उसका किस्सा खत्म हो जाता है। अब गद्दी पर बैठ गया उनपचासवां राजा त्रिमल चंद। त्रिमल चंद ने क्या करा, सबसे पहले देखिए कार्की और विनायक भट्ट इन दोनों को मरवा दिया। ये दोनों गए त्रिमल चंद के पास बधाई देने के लिए, राजा ने मिलते ही मार दिया, ठीक है। जो पीरू गुसाई था उसको इसने मारा नहीं, इसको इसने देश निकाला दे दिया। क्यों नहीं मारा? देखिए जब ये गढ़वाल में था त्रिमल चंद, तो ये वहाँ से पत्र लिखता था पीरू गुसाई को कि यार तू कैसे भी करके विजय चंद को मार दे। तो कहीं ना कहीं बोल सकते हैं ना कि कनेक्शन था इसका पीरू गुसाई के साथ, लेकिन इसने क्या करा, इसको मारा नहीं, इसको देश निकाला दे दिया। बोला जाता है कि पीरू गुसाई ने फिर प्रयाग गया, वहां जाकर इसकी हत्या या आत्महत्या इसने कर ली थी, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कार्की और विनायक भट्ट इनको किसने मारा था? त्रिमल चंद ने। अब देखिए क्या हुआ, आपको पता है अभी हमने पीछे पढ़ा कि जो विजय चंद था उसको खाने में जहर देकर मारा गया था, ठीक है, जो दिलीप चंद का बेटा था, इससे पहले वाला जो राजा था। अब इसको काफ़ी डर रहने लगा, तो पूरी ज़िंदगी ये काफ़ी डरता रहा कि अब मेरे खिलाफ कौन सा षड्यंत्र होगा, अब मेरे खिलाफ कौन सा षड्यंत्र होगा। इसको खाने में भी डर रहा, ठीक है, को, कोई मेरे खाने में कुछ मिला ना दे। तो इसने बोला कि ऐसे व्यक्ति को ढूंढो जो कि परम राजभक्त हो, देशभक्त हो, जो कि बिल्कुल भी गद्दारी ना कर सके। तो फिर इसने खोज कराया ऐसे व्यक्ति की, पता चला कि फिर नीलू, जो नीलू कठायत था, जो गरुड़ ज्ञानचंद के समकालीन था, उससे बड़ा तो राजभक्त कोई हो नहीं सकता। तो इसने फिर नीलू कठायत के जो वंशज थे उनकी खोज करवाई और उसी के वंशज में एक इसका रिश्तेदार था, नीलू कठायत का वंश का था, ठीक है, बाद का रहा होगा कोई कर्ण कठायत। तो उसने इसको कर्ण कठायत को रसोई का दारोगा नियुक्त कर दिया, जिसका काम क्या होता था कि जो रसोईया है, जो मेन खाना पकाने वाला है, उसको रसोई में अकेला ना छोड़े, किसी भी अनजान व्यक्ति को रसोई में आने ना दे, ऐसी सारी बातें थी ताकि वो कुछ मिला ना सके खाने में, ठीक है। तो नीलू कठायत के वंशज कर्ण कठायत को रसोई का दारोगा नियुक्त करने वाला चंद शासक कौन था? वो था त्रिमल चंद, क्योंकि पूरी जिंदगी ये डर डर कर रहता रहा, ठीक है। एक और चीज़, जागेश्वर में इस राजा की मूर्ति भी है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। देखिए जागेश्वर में दीपचंद की मूर्ति है, कहीं कहीं पर देवीचंद भी बोला गया है कि देवीचंद की मूर्ति भी वहाँ पर स्थित है, लेकिन जागेश्वर में दीपचंद या देवीचंद के अलावा त्रिमल चंद की मूर्ति भी वहाँ है, ठीक है फ्रेंड, ये भी आपको ध्यान में रखना है।
अगला एक और बात करें तो महीपति शाह से कोशी युद्ध। देखिए अब आप यहाँ पर कंफ्यूजन हो सकता है कि देखिए त्रिमल चंद ने अभी श्याम शाह के दरबार में शरण ली थी, वहाँ ये रहा था जब इसके प्राणों को संकट था, और जब श्याम शाह का चाचा गद्दी पर बैठा महीपति शाह, फिर उसने इसके खिलाफ युद्ध करा और महीपति शाह को मारा भी। ऐसे कैसे हो सकता है? देखिए महीपति शाह ने, जब हम पंवार वंश पढ़ेंगे मैं आपको वहाँ पर डिटेल से बताऊंगा, महीपति शाह खुद चाहता था कि कुमाऊं के साथ मेरा युद्ध हो, ठीक है। वो युद्ध हुआ किस नाम से? कोसी का युद्ध के नाम से 1635 में, और ये खुद चाहता था कि मेरी मृत्यु हो जाए, ठीक है। तो त्रिमल चंद ने इसकी इच्छा के लिए ये युद्ध किया था, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए त्रिमल चंद के बाद क्या हुआ, पचासवां राजा आया, बहुत ही महत्वपूर्ण राजा है बाज बहादुर चंद। अब देखिए बाज बहादुर त्रिमल चंद जब मर गया उसके बाद नीला गुसाई का ये पुत्र था। देखिए अभी हमने पीछे पढ़ा ना कि नीला गुसाई भी था, तो नीला गुसाई का जो पुत्र था उसको कैसे कैसे बचाकर जो उस समय राज चेलियाँ होती थी, यानी कि जो राज, राज दरबार में रखी जाती थी काम करने के लिए, उन्होंने नीला गुसाई के पुत्र को छुपाकर किसी ब्राह्मण को दे दिया जिसका नाम था धर्माकर तिवारी, ठीक है। तो नीला गुसाई का पुत्र उसके यहाँ था। तो त्रिमल चंद को जब पता चला कि नीला गुसाई का पुत्र जिंदा है, ठीक है, नीला गुसाई का, नीला गुसाई का, तो उसने इसकी खोज करवाई, वो यहाँ से उसका पुत्र भी मिल गया नीला गुसाई का, ठीक है, क्योंकि त्रिमल चंद का भाई था नीला गुसाई, यानी कि उसका भतीजा है कौन, बाज बहादुर चंद। अब उसने धर्माकर तिवारी के यहाँ से उसको बुलाया, अपना उत्तराधिकारी नियुक्त कर दिया, ठीक है। अब देखिए बाज बहादुर चंद जब गद्दी पर बैठा, अब देखिए पीछे क्या हुआ है, पीछे आपको पता है लक्ष्मी चंद के बाद काफ़ी उथल पुथल हुई चंद वंश में, क्योंकि पहले दिलीप चंद आया, फिर विजय चंद, फिर त्रिमल चंद, फिर षड्यंत्र आए, ठीक है, काफ़ी सारी घटनाएं करी। तराई में किसी का ध्यान ही नहीं रहा है कि तराई में हो क्या रहा है, ठीक है। तो तराई में जो कटेहर के हिंदू थे उनका आक्रमण हो गया, उनका वहाँ पर कब्जा हो गया, ठीक है, तराई क्षेत्र में। अब इसको खाली कराने के लिए बाज बहादुर चंद को गद्दी पर बैठते ही कहाँ जाना पड़ा, तराई में जाना पड़ा। तराई को खाली कराने के लिए शाहजहां के दरबार में जाना पड़ा, ठीक है। तो आपको पूछा जा सकता है शाहजहां के समकालीन कौन था, वो था बाज बहादुर चंद। तराई की पुनः प्राप्ति के लिए, क्योंकि देखिए इससे पहले मैंने आपको बताया ना लक्ष्मी चंद के बाद पूरी तरीके से अस्थिरता छा गई थी चंद वंश में। अब जब ये बाज बहादुर चंद आया तो थोड़ा स्टेबल यहाँ पर हुआ, दोबारा से स्थापित दोबारा से हुआ चंद वंश, ठीक है। शाहजहां से मिलने गया, शाहजहां ने इसको तराई का ज़मींदार नियुक्त कर दिया, ठीक है। और शाहजहां ने ही इसको बहादुर की उपाधि भी दी थी, क्योंकि कहा जाता है कि सोलह सौ चौवन के टाइम पर जब शाहजहां ने पुनः गढ़वाल पर आक्रमण किया तो बाज बहादुर चंद ने उसका सहयोग किया था और काफ़ी बहादुरी दिखाई थी, काफ़ी बहादुर से वो लड़ा भी था। तो इसको बहादुर की उपाधि किसने दी थी? शाहजहां ने इसकी उपाधि दी थी, ठीक है। इसने तराई का प्रबंध भी किया, प्रबंधन किया और बाजपुर नामक एक शहर भी इसने बसाया था। तो आपको पूछा जाता है बाजपुर किसने बसाया? बाज बहादुर चंद ने। देखिए अभी हमने ऊपर पढ़ा कि चंद वंश में सर्वाधिक अवधि तक राज करने वाला शासक कौन है, वो है गरुड़ ज्ञानचंद, जिसने 45 वर्ष शासन किया था। दूसरे नंबर पर आता है बाज बहादुर चंद, जिसने लगभग 40 वर्ष यहाँ पर शासन किया था। ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए इसने शाहजहां से बहादुर की उपाधि भी प्राप्त कर ली, ठीक है। और ये बाज बहादुर चंद किसका पुत्र था? देखिए त्रिमल चंद के बाद गद्दी पर बैठा, लेकिन पुत्र ये नीला गुसाई का था, ये आपको ध्यान में रखना है। कहाँ से मिला था? धर्माकर तिवारी से, ठीक है। अब देखिए इसने क्या करा, शाहजहां के बाद सोलह सौ सत्तावन अट्ठावन में औरंगजेब गद्दी पर बैठ गया। औरंगजेब को खुश करने के लिए कि हम भी तेरे भक्त हैं, इसने कुमाऊं में जजिया कर की शुरुआत कर दी, ठीक है। तो कुमाऊं में जजिया कर लगाने वाला पहला शासक कौन था? वो था बाज बहादुर चंद, ठीक है ना। इसने औरंगजेब से प्रभावित होकर ये कर लगाया था। देखिए भारत में सबसे पहले कर जो जजिया कर था वो किसने लगाया था? सात सौ बारह ईस्वी में जो मोहम्मद बिन कासिम आता है ना, उसने शुरू किया था। बाद में मुस्लिम आक्रमण हुआ था उस समय शुरू में, ठीक है, लेकिन फिरोज शाह तुगलक था, इसने सबसे पहले जजिया कर लगा दिया फिरोज शाह तुगलक ने। फिर अकबर ने बंद कर दिया था, लेकिन औरंगजेब ने पुनः शुरू किया और औरंगजेब के देखा देखी करते हुए बाज बहादुर चंद ने भी कुमाऊं में जजिया कर और नमक कर लगाने शुरू कर दिए। दूसरी महत्वपूर्ण घटना कि यह बधानगढ़ से नंदा देवी की मूर्ति लेकर आ गया अल्मोड़ा के मल्ला महल में। तो बधानगढ़ से नंदा देवी की मूर्ति लाने वाला चंद शासक कौन था? बाज बहादुर चंद। अन्य शासक कौन था? वो था ज्ञानचंद। इसको ज्ञानचंद द्वितीय भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। गरुड़ ज्ञानचंद नहीं था ये, दूसरा वाला ज्ञानचंद ये अभी आएगा, इसके बारे में भी हम अभी पढ़ेंगे। तो बधानगढ़ से ये मूर्ति भी लेकर आ गया। अब देखिए महत्वपूर्ण घटना हुई इसके टाइम की, वो है ये वाली। हुणों को इसने हराया। देखिए जो हुण थे, जो भोटिया थे, उनको इसने हराया। ताकलकोट, ताकल खाल नाम का एक किला था, उसको इसने जीता और जो हुण थे, जो भोटिया लोग थे, उनके ऊपर इसने सिरती टैक्स लगा दिया। तो हुण भोटियों पर जो हुण लोग थे उनके ऊपर सिरती टैक्स लगाने वाला चंद शासक कौन है? वो है बाज बहादुर चंद। क्योंकि जब इसको पता चला कि जो मानसरोवर यात्री जाते हैं उनको काफ़ी परेशान करते हैं ये लोग, तो फिर इसने क्या करा, इनके ऊपर आक्रमण किया और इनको फिर पराजित किया और उन पर कर लगा दिया सिरती कर। जब हम करों के बारे में पढ़ेंगे डिटेल में मैं आपको बताऊंगा कौन सा कर किस तरह से रिलेटेड था। अभी आप केवल इतना ध्यान रखिए, सिरती कैसा था, एक प्रकार का नगद कर था और वो इस पर लगा दिया किसने, बाज बहादुर चंद ने। इसने क्या करा, फिर मानसरोवर यात्रियों के लिए गूंठ भूमि then, दान देने की इसने शुरुआत कर दी। गूंठ भूमि क्या होती थी, वो भूमि होती थी जिसे मंदिरों की देखभाल के लिए पुजारियों को दान में दिया जाता था, ठीक है ना। यानी कि इस भूमि से जितनी भी इनकम होती थी, जितनी भी यहाँ पे फसल होती थी, जितने भी उसके ऊपर से इनकम होती थी, वो सभी पैसा कहाँ यूज़ होता था, मंदिर की देखभाल के लिए पुजारियों को दिया जाता था, ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको ध्यान में रखना है। ये मानसरोवर यात्राओं के लिए गूंठ भूमि देना किसने शुरू किया, ये किया बाज बहादुर चंद ने। देखिए बाज बहादुर चंद अपने आप को भगवान नारायण का स्वरूप मानता था। तो आपको पूछा जाता है कि Chand Vansh का कौन सा शासक अपने आप को नारायण मानता था, वो था बाज बहादुर चंद। अब देखिए क्या हुआ, इसका भी एक पुत्र था उद्योग चंद। उद्योग चंद अभी हम पढ़ेंगे आगे इसके बारे में भी। तो उद्योग चंद ने इसके टाइम पे बगावत की। देखिए हमने पढ़ा ना ऊपर कि इसने भी चालीस वर्ष शासन किया है बाज बहादुर चंद ने। उद्योग चंद परेशान हो गया कि यार ये राजा तो मर ही नहीं रहा, अब ये मर नहीं रहा तो मैं राजा कैसे बनूंगा। उद्योग चंद ने बगावत करी तो उसने उसको गंगोली भेज दिया। गंगोली कहाँ, वही वहीं पर जहाँ पे अभी हमने पूरी कहानी पढ़ी थी ना उसकी करमचंद वाली, वहाँ भेज दिया इसने। उद्योग चंद वहाँ रहकर भी शांत नहीं रहा। बोला जाता है कि उद्योग चंद ने वहाँ से इसको एक पत्र भेजा और पत्र में कुछ नहीं लिखा, केवल अपना एक सफ़ेद बाल भेज दिया, ठीक है। तो इसका इशारा ये था कि जो उद्योग चंद है वो सफ़ेद बूढ़ा हो रहा है अब, ठीक है, उसके बाल सफ़ेद हो रहे हैं। बदले में बाज बहादुर चंद ने क्या करा, बाज बहादुर चंद ने भी एक लिफाफा, एक बोलते हैं कागज़ भेजा, ठीक है, पत्र भेजा और उसमें एक काला बाल भेज दिया कि मेरे बाल तो भी काले ही हैं तो मैं फिर कैसे मर जाऊँ, ठीक है। तो बोल सकते हैं कि ऐसी घटनाएं वहाँ पर घटी थी, ठीक है।
अब बोला जाता है, देखिए क्या हुआ, बाज बहादुर चंद ने बाग, बागेश्वर में पिननाथ मंदिर का निर्माण कराया, भीमताल में भीमेश्वर मंदिर का निर्माण इसने करवाया था। किसने कराया था? बाज बहादुर चंद ने, ठीक है। जो पिथौरागढ़ में है एक हथिया देवाल, उसको इसने बनवाया। किसने बनाया था? बाज बहादुर चंद ने। और इसी की जो एक हथिया देवाल है, इसकी जो शैली है या जो ये मंदिर है किसके जैसे दिखता है? जो एलोरा का कैलाश मंदिर है उसकी तरह ये दिखता है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है किसने बनाया था, ये बाज बहादुर चंद के टाइम पर ये बना हुआ था। जागेश्वर में इसने जो थे तांबे के पत्र इसने जड़वाए वहां पर, कहाँ? जागेश्वर में। तो किसने इसको जड़वाए? बाज बहादुर चंद ने। इसको कुमाऊं का बलबन कहा जाता है। क्यों कहा जाता है कुमाऊं का बलबन? देखिए इससे पहले की जो घटनाएं हुई थी, जो पूरी घटनाएं हुई लक्ष्मी चंद के बाद, तो Chand Vansh थोड़ा बिखरने लगा था, लेकिन बाज बहादुर चंद ने उसको थोड़ा सा दोबारा से क्या कर दिया, स्टेबल कर दिया। जैसे जो उस समय गुलाम वंश बिखरने लगा था, लेकिन बलबन ने आकर पुनः उसको मजबूत कर दिया था, वह इसलिए इसको कुमाऊं का बलबन कहा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। इसका एक छायाचित्र न्यूयॉर्क के ब्रुकलिन म्यूजियम में स्थित है। तो ब्रुकलिन म्यूजियम में किसका छायाचित्र है? वो है बाज बहादुर चंद का। इसका एक धर्म भाई भी था, आपको पूछा जाएगा बाज बहादुर चंद के धर्म भाई का क्या नाम था? वो था पंडित नारायण तिवारी तिवारी, क्योंकि हमने अभी ऊपर पढ़ा ना कि धर्माकर तिवारी के यहाँ पला पड़ा था, तो उसका बेटा भी था नारायण तिवारी, तो इसका वो धर्म भाई था। बोलते हैं कि ये भी इससे मिलने आया था, इसको भी काफ़ी ज़मीन जायदाद इसने दी थी, ठीक है, पुरोहित इसको नियुक्त किया था। उसके बाद देखें क्या बोले, धार्मिक विचारों वाला ये शासक था। क्योंकि धार्मिक विचारों वाला क्यों बोला जा सकता है इसको? देखिए इसने पिननाथ मंदिर बनाया, भीमताल में तो भीमेश्वर बनाया, मानसरोवर यात्रियों को जो परेशान करते थे उनके ऊपर इसने टैक्स लगाया। ये धार्मिक विचारों वाला शासक था। लेकिन अंतिम समय में क्या हुआ, इसकी बुद्धि भ्रष्ट हो गई और इसीलिए इसको बूढ़ा अत्याचारी शासक बोला जाता है। तो आपको ध्यान में रखना है, बूढ़ा अत्याचारी शासक किसे बोला जाता है? बाज बहादुर चंद को बोला जाता है। क्योंकि इसके टाइम पे ये किस्सा भी वो होता है ना, उस समय के लिए बोल सकते हैं कि वायरल हो गया था। कौन सा? कि वर्ष भैया अस्सी बुद्धि गई नस्सी, यानी कि जैसे ही अस्सी साल का हुआ बुद्धि इसकी भ्रष्ट हो गई। देखिए बोला जाता है कि इसके टाइम पे गुजरात से कोई एक ब्राह्मण आया था और उसने इसको अपना सलाहकार नियुक्त कर दिया था, ठीक है। बाज बहादुर चंद ने उस ब्राह्मण को अपना सलाहकार नियुक्त किया। अब वो ब्राह्मण जो कहता कि मुझे ये आदमी ठीक नहीं लग रहा है, ये षड्यंत्र रच रहा है, बाज बहादुर चंद तुरंत उसकी हत्या करवा देता, ठीक है। ऐसे ही वो अपने दुश्मनों को मरवाने लगा बाज बहादुर चंद से, और इससे बाज बहादुर चंद का जो नाम था वो काफ़ी ख़राब होने लगा, ठीक है। तो बूढ़ा अत्याचारी शासक किसको कहा गया है? ये कहा गया है बाज बहादुर चंद को। बाज बहादुर चंद के देखिए तीन बेटे थे, एक था उद्योग चंद, एक था पहाड़ सिंह गोसाई और एक तीसरा बेटा भी था जिसने संन्यास ले लिया था, बोल सकते हैं, ठीक है, वो जंगलों में चला गया था। तो आपको पहाड़ सिंह गोसाई ध्यान में रखना है, क्योंकि बाद में जो मोहन सिंह आएगा, जो लाल सिंह आते हैं जिन्होंने राज करा यहाँ पर दोबारा से, वो इसी के वंशज में आएंगे, ठीक है। तो पहाड़ सिंह गोसाई को भी आपको ध्यान में रखना है, आगे मैं इसको बताऊंगा कैसे वो आते हैं, ठीक है, पहाड़ सिंह गोसाई से ही कैसा संबंध है, ठीक है।
अब देखिए उद्योग चंद आ गया। उद्योग चंद इसका बड़ा बेटा था, गद्दी पर वो बैठेगा। बाज बहादुर चंद के मरने के बाद देखिए हमने पहले भी पढ़ा कि उद्योग चंद कहाँ भेजा गया था, गंगोली में भेज दिया था इसको, ठीक है, किसने, बाज बहादुर चंद ने। तो जैसे ही बाज बहादुर चंद मरा, उद्योग चंद तुरंत गंगोली से वापस आया champawat में और आते ही इसने बधाणगढ़ पर चढ़ाई कर दी और इसमें इसका सेनापति मैसी साहू मारा गया। ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो मैसी साहू किसका सेनापति था, उद्योग चंद का सेनापति था और इसने आते ही गढ़वाल पर आक्रमण किया, ठीक है। ये भी काफ़ी धार्मिक वाला राजा था, इसने भी पार्वतेश्वर मंदिर और त्रिपुरा सुंदरी मंदिर का इसने निर्माण कराया, ये आपको ध्यान में रखना है। तराई में इसने आमों के बगीचे लगवाए, ठीक है, और जो बालेश्वर मंदिर है उसका बोल सकते हैं कि जीर्णोद्धार करवाया या नए सिरे से दोबारा से किसने निर्माण कराया उसका, वो कराया था इसी राजा ने, ठीक है ना, उद्यान चंद ने। अब उद्योग चंद ने, अब क्या हुआ देखिए, इसी इसके इतना धार्मिक राजा था, इसको जो रुद्रदत्त पंत हैं जो इतिहासकार, उन्होंने इसे तपस्वी शासक कहा है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। किस राजा को, चित्त चंद शासक को तपस्वी राजा कहा जाता है, वो है उद्योग चंद, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए इसके टाइम पर क्या हुआ, जो डोटी का राजा था देवपाल, वो बार बार आक्रमण कर रहा था यहाँ पर कुमाऊं पर, और जो गढ़वाल का राजा था उसके साथ मिलकर, तो काफ़ी परेशान हो गया था ये इसके साथ से कौन, जो ये उद्योग चंद था। तो उसने देवपाल पर आक्रमण किया और आखिर में डोटी के राजा देवपाल और जो चंद शासक है उद्योग चंद, इन दोनों के बीच एक संधि होती है, खैरागढ़ी की संधि इसको बोला गया। तो पूछा जाता है खैरागढ़ी की संधि किस किस के बीच में होती है, तो ये होती है उद्योग चंद और डोटी के राजा देवपाल के बीच में, और खैरागढ़ी की संधि होती है 1688 में। आप मुझे कमेंट करके ये ज़रूर बताएं कि इस समय खैरागढ़ी की जब संधि हुई पंवार शासक कौन था। इसने कुमाऊं में स्थायी छावनियों की भी स्थापना करवाई थी, ये भी आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि बोला जाता है जो देवपाल था और जो गढ़वाल का शासक था, ठीक है, उन दोनों ने क्या करा, ऐसे यहाँ पर कुमाऊं था, इधर देवपाल का जो डोटी था वो था, इधर गढ़वाल था, उन दोनों ने एक साथ आक्रमण करने शुरू किया यहाँ पर, दोनों को इसने हराया था, ठीक है। इसने फिर क्या करा, स्थायी छावनियों के निर्माण यहाँ पर शुरू इसने करवा दिए थे, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए हमारा आ गया महत्वपूर्ण शासक ज्ञानचंद द्वितीय। उद्योग चंद के बाद गद्दी पर बैठा ज्ञानचंद द्वितीय, सोलह सौ अट्ठानवे में गद्दी पर बैठा 1708 तक। इसने क्या करा, 1699 में इसने बधानगढ़ पर हमला किया, लूटा और वहां से नंदा देवी की मूर्तियां लेकर आ गया। अभी हमने ऊपर पढ़ा था ना कि एक और राजा था जो नंदा देवी की मूर्तियां लेकर आया था, ठीक है, ये भी नंदा देवी की मूर्तियां लेकर आ गया और इसने क्या करा, उनको वहाँ लगा दिया, ठीक है, कुमाऊं में लेकर आ गया था ये मतलब, ठीक है। बाज बहादुर चंद था दूसरा। दूसरा, कत्यूर घाटी में इसने बद्रीनाथ मंदिर का निर्माण करा दिया और हवल बाग में एक नौले का निर्माण भी करा दिया इसने, ठीक है। ज्ञानचंद द्वितीय के बारे में कहा जाता है कि इसने 1704 में डोटी पर अभी आक्रमण किया, डोटी पे इसने आक्रमण किया, वहाँ जीत तो ये गया था, डोटी की सेना को इसने हरा दिया, लेकिन इसकी सेना आधे से ज़्यादा सेना इसकी मलेरिया से मारी गई। तो आपको पूछा जा सकता है किस चंद शासक की आधे से ज़्यादा सेना मलेरिया से मारी गई, वो कौन था, ज्ञानचंद द्वितीय, और ये बावनवें नंबर का राजा था, ठीक है फ्रेंड्स।
फ्रेंड, वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें, काफ़ी मेहनत से मैंने इसको आपके लिए बनाया है। अब देखिए तिरपनवें नंबर का राजा आता है जगत चंद। जगत चंद को के राज को कुमाऊं का स्वर्ण काल बोला जाता है, ठीक है। जगत चंद 1708 से 1720 तक गद्दी पर बैठा और ये इसके काल को स्वर्ण काल बोला जाता है कुमाऊं वंश का, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है, चंद वंश का। अब देखिए कुमाऊं का स्वर्ण काल बोला जाता है। इसने फतेहपति शाह को हराया। इसने उस समय Chand Vansh, पंवार वंश का शासक कौन था? फतेहपति शाह। इसने फतेहपति शाह को हराया और गढ़वाल को इसने जीत लिया था। ऐसा बोला जाता है कि इसने पूरे गढ़वाल को जीत लिया था और फिर एक ब्राह्मण को उसने उसको दान में दे दिया था और बाद में ये वापस कुमाऊं में आया। जैसे ये कुमाऊं में आया, फतेहपति शाह ने उस ब्राह्मण को फिर भगा दिया था, ठीक है, ऐसा बोला जाता है। अब देखिए इसने हज़ार गायों को दान दिया, इसलिए इसको गौ सहस्त्र दान भी इसको बोला जाता है, ठीक है। इसने सौ गायों, हज़ार गायों को इसने दान दिया था। अब देखिए जुए पर इसने एक टैक्स लगा दिया। प्रश्न बनता है पेपर में कि जुए पर टैक्स लगाने वाला पहला शासक कौन था? तो यहाँ पे हम ऊपर पढ़ा ना हमने, जजिया कर किसने लगाया था? बाज बहादुर चंद ने। नमक का कर किसने लगाया? बाज बहादुर चंद ने। सिरती कर किसने लगाया था? शक्ति गोसाई या लक्ष्मी चंद ने। ऐसे ही जुए पर टैक्स लगाने वाला पहला शासक था जगत चंद्र, ठीक है। इसका एक जासूस भी था वीणेश्वर जोशी, और इसी की मदद से इसने जो बधाड़गढ़ हमने शुरुआत में लिखा है कि बधाड़गढ़ जीता था इसने, तो इसी की मदद से भी इसने जीता था, ठीक है। फतेहपति शाह को जिसने हराया था वो इसी का जासूस था एक वीणेश्वर जोशी, उसी की मदद से इसने हराया था, ठीक है। चेचक से मरने वाला चंद राजा है। आपको पूछा जाएगा चेचक से किस चंद राजा की मृत्यु होती है, तो वो कौन है? वो है जगत चंद्र, ठीक है। और इसी से संबंधित एक पुस्तक है जो है जगत चंद्रिका, और इस पुस्तक की रचना की है पदम देव ने, ठीक है। तो जगत चंद्र से संबंधित ये काफ़ी महत्वपूर्ण फैक्ट हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। पूछा जाएगा आपको कि वीणेश्वर जोशी किसका जासूस था, ये किसके समकालीन थे? ये था जगत चंद के, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए इसके बाद इसका बेटा आ गया चौवनवा राजा देवीचंद। बहुत महत्वपूर्ण राजा है, आपको इसका टाइम पीरियड भी याद होना चाहिए और इसका नंबर भी याद होना चाहिए। चौवनवा राजा है। इसके बारे में इसके जन्म की कहानी भी है एक, ठीक है। बोला जाता है कि जो जगत चंद है उसके दरबार में एक ब्राह्मण आया था और उसने जगत चंद से अपने पुत्रों की पढ़ाई के लिए दस हज़ार रुपये मांगे, ठीक है। जगत चंद ने बोला कि अगर मैंने तेरे को दस हज़ार रुपये दे दिए तो फिर सारे लोग आ जाएंगे, मैं तेरे को नहीं दूंगा पैसे, ठीक है। ब्राह्मण जो था वो आया था, उसने काफ़ी बोला कि मेरे को पैसे दे दे, मेरे को पैसे दे दे, नहीं दिए जगत चंद ने। फिर बोला जाता है कि उस ब्राह्मण ने प्रयाग गया और बोला कि मैं चंद वंश को ख़त्म करने वाला या उसको कंगाल करने वाला बनूं, ऐसा मेरे को बना दो अगले जन्म में। और उसने आत्महत्या कर ली और उसी का अवतार माना गया किसको? देवी चंद को, ठीक है ना। इसने क्या करा, जब ये गद्दी पर बैठा तो कुमाऊं के पास उस समय जो चंद वंश के लगभग साढ़े तीन करोड़ नगद था उस समय, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ था, पूरा खजाना खाली हो चुका था देवी चंद के टाइम पर, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ये छोटी सी कहानी थी। अब देखिए इसको मुबाऊ, कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक बोला किसने? एटकिंसन ने। क्यों बोला? क्योंकि इसको जो इसके राज दरबारी थे, चाटुकार जो इसके थे, उसको बोलते थे कि तू क्या बन सकता है, विक्रमादित्य बन सकता है। विक्रमादित्य बनने की चाह में ये पूरा क्या बन गया, मोहम्मद बिन तुगलक बन गया, ठीक है। तो कुमाऊं का रंगीला बादशाह इसको बोला जाता है। विक्रमादित्य बनने की इसकी चाह थी, ये बोला है बद्रीदत्त पांडे ने, ठीक है। तो कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक बोल दे, चाहे कुमाऊं का विक्रमादित्य बनने की इच्छा किसकी थी, या कुमाऊं का रंगीला बादशाह कौन है, वो है देवीचंद, ठीक है।
ताम पत्रों में इसका नाम क्या मिलता है, वो मिलता है देवी सिंह। एक और जो इसने बेवकूफ़ों वाले काम किया था वो इसने क्या करा, एक अफगान सेनापति था दाऊद खां, उसको इसने अपना सेना का प्रधान नियुक्त कर दिया, यानी कि अपना सेनापति नियुक्त कर दिया दाऊद खान को। और दाऊद खान ने इसको इतना भड़का दिया, इतना जोश दिला दिया, इसको बोला कि हम सीधा दिल्ली की गद्दी पर बैठेंगे, ठीक है, मुगलों से टक्कर लेने के लिए इसको तैयार कर दिया देवीचंद को। और क्या हुआ, जैसे ही इसने मुगलों पर आक्रमण किया, दाऊद खान तो भाग गया और देवीचंद वहाँ पर क्या हुआ, दाऊद खान ने धोखा दे दिया, दाऊद खान मुगलों की सेना के साथ मिल गया और देवीचंद को वहाँ से भागना पड़ा, ठीक है फ्रेंड। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि देवीचंद ने किस मुस्लिम को अपना सेनापति नियुक्त किया था, वो था दाऊद खान, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। या फिर अपनी सेना का प्रमुख दाऊद खान को बनाने वाला चंद शासक कौन था, वो था देवीचंद। अब देवीचंद के ही टाइम पर रोहिलों के आक्रमण यहाँ शुरू होने लग गए थे, ठीक है। बाबा हर्षदेव पुरी बोलता था कि इसी के समकालीन थे देवीचंद के, और इनकी समाधि कहाँ स्थित है, काकड़ी घाट में इनकी समाधि स्थित है। बोला जाता है कि जब देवीचंद जो था ये अपने साथ उनको लेके जा रहा था, ठीक है, इसके इसके टाइम पे ये दो थे, माणिकमल और पूरणमल गैड़ा, ये देवीचंद को लेकर कहीं जा रहे थे, ठीक है, देवीचंद को बोलते हुए, तो देवीचंद को काफ़ी रोकने की कोशिश की थी बाबा हर्षदेव पुरी ने, लेकिन वो नहीं माना था। और बोला जाता है कि उसी रात को इन दोनों ने इसकी हत्या कर दी थी सोते हुए, ठीक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। देवीचंद की हत्या कर दी थी और जो बाबा हर्षदेव पुरी थे उन्होंने भी फिर समाधि ले ली थी काकड़ी घाट में, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए देवीचंद की हत्या हो गई, अब राजा कौन बनेगा, क्योंकि माणिकचंद, माणिकमल और पूर्णमल गैड़ा ये राजा बन नहीं सकते थे, क्योंकि अगर कोई गैर चंद राजा बना तो फिर विद्रोह हो जाएगा राज्य में, ठीक है। तो इन्होंने क्या करा, जो ज्ञानचंद था, ठीक है, जो इससे पहले राजा बना था ज्ञानचंद, उसकी बेटी का शादी हुई थी किसके साथ, रोहिलखंड का एक राजा था नरपत सिंह, ठीक है, तो नरपत सिंह के साथ उसकी बेटी की शादी हुई थी किसकी, ज्ञानचंद की। तो उसकी बेटी का जो बेटा था अजीत चंद, ठीक है, उसको ये गढ़वाल लेकर, उसको ये कुमाऊं लेकर आ गए, और अजीत सिंह था वो, उसको अजीत चंद के नाम से इन्होंने कुमाऊं की गद्दी पर बैठा दिया। और इसके टाइम पर जो बोलते हैं ना मैक्सिमम जो सत्ता थी वो किसके हाथ में थी, माणिकमल और पूर्णमल गैड़ा के हाथों में ये सत्ता थी, ठीक है ना। माणिकमल इसका पिता था, पूर्णमल इसका बेटा था, दोनों बाप बेटे थे ये। और गैड़ा गर्दी बोला जाता है पेपर में, ठीक है, पेपर में आता है कि किसके टाइम के बाद गैड़ा गर्दी शुरू हुई, तो ये देवी चंद के बाद शुरू हुई। किसके टाइम पे ये सर्वाधिक चरम पर थी, अजीत चंद के टाइम पर ये सर्वाधिक चरम पर थी, ठीक है। तो गैड़ा गर्दी किसके टाइम पे शुरू हुई थी, ये किसके टाइम के बाद शुरू हुई, तो अगर बाद पूछेगा तो देवी चंद के बाद, और किसके समय में ये चरम पर थी वो था अजीत चंद। देखिए अजीत चंद के साथ क्या हुआ गैड़ा गर्दी में कि जो राजा था अजीत चंद, उसकी पत्नी के संबंध बना गए थे किसके साथ, पूर्णमल गैड़ा के साथ, ठीक है ना। और जब इन्होंने क्या करा, पहले गैड़ा गर्दी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। गैड़ा गर्दी क्या हुई, इन्होंने जो ब्राह्मणों को जागीरें दी गई थी ना पूर्व काल में, उन सारी जागीरों को इन्होंने वापस लेना शुरू कर दिया, ठीक है। इन्होंने लोगों के घरों तक के, घरों के जो बर्तन थे उन तक को इन्होंने जमा कर दिया। बोला जाता है इनके पास इतने ज़्यादा बर्तन हो गए थे ना, इनको ये ज़मीन में गाड़ने के लिए भेजे गए, और जो ज़मीन में गाड़ने इन्होंने लोग भेजे थे ताकि उन लोगों, वो लोग किसी और को बता ना दें, इसने उन लोगों को भी ज़मीन में गड़वा दिया, ठीक है। तो काफ़ी पूरा बोल सकते हैं कि भ्रष्टाचार हो गया था, अत्याचार ये करने लगे थे गैड़ा गर्दी में, ठीक है। पूर्णमल के रानी के साथ संबंध हो गए थे। बोला जाता है कि जब रानी का पुत्र हुआ तो रानी का पुत्र अजीत चंद को तो पता था कि ये मेरा पुत्र नहीं है, ठीक है। ये दोनों के दोनों उसको बधाई देने गए अजीत चंद को कि आपके यहाँ पुत्र हुआ है। अजीत चंद पहले से ही नाराज़ था। अजीत चंद जैसे ही इनको पता चला कि अजीत चंद नाराज़ है, इन दोनों ने ही उसकी हत्या वहाँ पर कर दी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, अजीत चंद की भी हत्या इन दोनों ने कर दी। अब क्या हुआ, रानी का जब वो पुत्र हुआ था, केवल 18 दिन का पुत्र था, इन्होंने उसको कल्याण चंद के नाम से गद्दी पर बैठा दिया। उस 18 दिन के जो राजा है उसके नाम से ये जागीरें देने लगे, ठीक है। तो वो बहुत ही ज़्यादा बोल सकते हैं कि अत्याचार वहाँ पर ये करने लगे थे, ठीक है। लेकिन जो समय फिर आती है किसकी बारी, आते हैं मेहर और फर्त्याल। वो दोनों गए। उद्योग चंद का जो बेटा था, उद्योग चंद का बेटा या पोता आप उसको बोल सकते हैं, उसको वहाँ से ये लेकर आ गए, ठीक है। उसका कौन था, कल्याण चंद। कल्याण चंद पंचम, उसको ये वहाँ से लेकर आ गए और उसको गद्दी पर बैठा दिया, उसी नाम से बैठाया जो कि वो बेटा था 18 दिन का, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो कल्याण चंद गद्दी पर बैठा, कल्याण चंद पंचम, ठीक है, पांच कल्याण चंद आते हैं। अगर आप ऊपर से देखेंगे नाम तो आपको चारों दिखेंगे, कल्याण चंद प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम। सत्रह सौ उनतीस में सत्रह सौ सैंतालीस से ये गद्दी पर बैठा। ये अनपढ़ था, ये भी आपको ध्यान में रखना है। डोटी में ये मजदूरी करता था और वहाँ से इसको लेकर आए थे मेहर और फर्त्याल धड़े के जो लोग थे, वहाँ से ये इसको लेकर आए और इसको राजा बना दिया था, ठीक है। इसने सबसे पहले इसको पता था, क्योंकि इसको रास्ते में सारी बातें बता चुके थे मेहर फर्त्याल के लोग कि यहाँ पर जो ये दो हैं ना, ये बड़े कमीने लोग हैं। तो मणि, जो माणिकमल और पूर्णमल था, ये जैसे ही राजा को बधाई देने गए, राजा ने इन दोनों की वहाँ पर इन दोनों को मरवा दिया। और साथ ही देखिए अनपढ़ तो था ही, इसको डर था क्योंकि पहले ये मजदूर रह चुका था, तो इसको डर था कि अगर कोई Chand Vansh का कोई दूसरा आ गया तो फिर मेरी गद्दी खतरे में आ जाएगी। इसने सभी को मारने का आदेश दे दिया, ठीक है, ये भी बोला जाता है। अब इसने लोगों की आंखें निकलवानी शुरू कर दी और बोला जाता है कि इसके टाइम पर सात लो, जो लोहे के बर्तन थे वो भर गए थे, कई बोलता है सात घड़े भर गए थे लोगों की आंखों से। तो इसने आंखें निकलवानी शुरू कर दी। ये समझता था कि ये सारी चीज़ें वो कर रहा है, ये सारा क्या है, ये पुण्य है, ये धर्म है। लेकिन धीरे धीरे जब इसको पता चला कि यार ये गलत काम थे, ठीक है, इसने सभी चंदों के वंशजों को मरवाने के आदेश दिए, ठीक है, इसके पीछे भी एक कहानी थी, उसको यहाँ पे उसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि उतनी महत्वपूर्ण नहीं है। अब इसको जब पश्चाताप होने लगा कि यार इसने बेकार करा ये काम, तो इसने बोला कि अब मैं उन लोगों को मुआवजा दूंगा जिनका मैंने नुकसान किया है। तो ऐसे ही एक इसने बोला कि जो बिजाड़ में, बिजाड़ के जो जोशी थे उनमें से एक थे लक्ष्मीपति जोशी, इसने बोला कि उनके यहाँ से, क्योंकि इसने शायद इसकी भी हत्या करवाई होगी, इसने बोला कि बिजाड़ के जोशी के यहाँ से कोई एक योग्य जो युवक है उसको लेकर आओ, मैं उसको नौकरी पर दूंगा, ठीक है। तो इसने शिवदेव जोशी, जो लक्ष्मीपति जोशी का पुत्र था शिवदेव जोशी, उसको नौकरी पर रख लिया। तो आपको प्रश्न पूछा जा सकता है शिवदेव जोशी को नौकरी पर रखने वाला कौन था, तो वो कौन था, कल्याण चंद पंचम था, ठीक है, कल्याण चंद पंचम।
उसने उसको सरबना जो परगना था उसका उसने कानूनगो नियुक्त कर दिया। देखिए सरबना में जो सरदार था, देखिए ये तो कानूनगो था, इससे बड़ा पद होता था सरदार, वहाँ पर जो था वो था लटोला, लटोले का जोशी। अब देखिए दोनों जोशियों के आपस में बनती नहीं थी, चाहे वो बिझाड़ के जोशी हों लटोला के जोशी हों, दोनों आपस में एक दूसरे को मारने का देखते रहते थे। अब ये तो फिर भी युवा था, जो लटोला का जो सरदार था, वहाँ पर जो सरदार था सरबने का, उसने क्या करा, शिवदेव जोशी को मरवाने के लिए इसको शेर के यहाँ भेज दिया, शेर के पास भेज दिया कि जा, राजा ने आदेश दिया कि शेर को मारना है। अब उसको लगा कि जो शेर है वो शिवदेव जोशी की हत्या कर देगा, लेकिन शिवदेव जोशी तो बहादुर था, इसने शेर को ही मार दिया। जब राजा को पता चला, जो कल्याण चंद पंचम था वो काफ़ी प्रभावित हुआ और उसने फिर शिवदेव जोशी को सरबना का क्या बना दिया, सरदार बना दिया। ये आपको ध्यान में रखना है। तो शिवदेव जोशी का आगमन हो चुका है कुमाऊं के अंदर, ठीक है। तो कुछ समय के बाद ये सरबना का सरदार नियुक्त हो गया था शिवदेव जोशी। इसी के टाइम पर क्या हुआ, 1743 में रोहिल्लों का आक्रमण हो गया कुमाऊं पर। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। कुमाऊं में रोहिल्लों का आक्रमण किसके टाइम पर हुआ था, कल्याण चंद पंचम के टाइम पर हुआ था, ठीक है। और उन्होंने अल्मोड़ा पे अधिकार कर लिया। देखिए अल्मोड़ा पे अधिकार कैसे किया, जब उन्होंने आक्रमण किया, शिवदेव जोशी गया कल्याण चंद पंचम के पास और बोला कि मुझे थोड़ा सा पैसा दो, मैं सेना तैयार करता हूँ और मैं रोहिल्लों को यहाँ से भगा दूंगा। लेकिन जो कल्याण चंद पंचम के जो चाटुकार थे उन्होंने बोला कि शिवदेव जोशी ये पैसा तो अपने लिए मांग रहा है, उसने पैसा देने से मना कर दिया। और फिर रोहिले क्या थे, उनको हराने वाला कोई था नहीं, चंद सेना हार गई और अल्मोड़ा पर रोहिलों का आक्रमण हो गया, उन्होंने कब्जा कर लिया और सात महीने तक उन्होंने अल्मोड़ा के अंदर उत्पात मचाया था, ठीक है। कल्याण चंद जो था ये भागकर गढ़वाल आ गया। गढ़वाल में उस समय राजा कौन था, प्रदीप शाह। प्रदीप शाह ने उसको शरण दी और फिर अपने खजाने से रोहिल्लों को तीन लाख रुपए का मुआवजा दिया, ठीक है, तीन लाख रुपए दिए और तब जाके रोहिल्ले वहां से जाने को तैयार हुए। लेकिन गए पूरी तरीके से नहीं, अपनी छोटी टुकड़ियां वहां पर छोड़ के चले गए, ठीक है, या आसपास छोड़ के चले गए अपनी टुकड़ियाँ। जब ये बात थी कि रोहिले तीन लाख रुपए लेकर, आपको पूछा जाता है प्रश्न देखिए कि चंद कल्याण चंद की सहायता करने वाला पंवार वंश कौन था, पंवार वंश का शासक कौन था, वो था प्रदीप शाह। इसने अपने खजाने से तीन लाख रुपए दिए थे, ठीक है। अब देखिए, अब जब रोहिले वापस गए तो अपनी छोटी टुकड़ी वहां पर छोड़ के चले गए थे सेना की, ठीक है, सेना के कुछ लोग छोड़ के चले गए थे। शिवदेव जोशी ने दोबारा से सत्रह सौ पैंतालीस में बोला, शिवदेव ने उसको कल्याण चंद को, मुझे पैसा दो, मैं रोहिल्लों को पूरे तरीके से यहाँ से भगा दूंगा। अब कल्याण चंद ने इस पर भरोसा कर लिया और इसको वहाँ पर जो मदद इसने मांगी थी वो इसने दे दी। तो शिवदेव जोशी ने सत्रह सौ पैंतालीस में पूरी तरीके से रोहिल्लों को कुमाऊं से खदेड़ दिया। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, कुमाऊं को, कुमाऊं से रोहिल्लाओं को पूरी तरीके से किसने खदेड़ा था, शिवदेव जोशी ने, ठीक है। कहीं पर शिवदत्त जोशी भी है तो आप इसको कनेक्ट कर देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, कि शिवदेव जोशी है या शिवदत्त जोशी है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए अंतिम समय में जो ये कल्याण चंद था, इसकी आंखें फूट गई थी। देखिए इसने इतनी सारी आंखें निकलवाई थी तो जैसे को तैसा मिला और आखिर में इसकी आंखें भी फूट गई। और जब इसकी आंखें भी फूट गई, ये अंधा हो गया, इसको लगा कि अब मेरा जो समय है वो नज़दीक आने वाला है। और इसका जो बेटा था दीपचंद, वो कैसा था, वो थोड़ा मंद बुद्धि था, ठीक है, वो उतना तेज़ नहीं था। तो इसने क्या करा, मरते टाइम जो कल्याण चंद पंचम था, इसने अपना मंद बुद्धि पुत्र जो था वो शिवदेव जोशी को सौंप दिया और उसको शिवदेव जोशी को उसका संरक्षक नियुक्त कर दिया। इसीलिए शिवदेव जोशी को कुमाऊं का बैरम खान भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो दीपचंद था उसका ये संरक्षक था, ठीक है। आपको पूछा जाता है किसका संरक्षक था, जब कुमाऊं का बैरम खान किसको बोला जाता है, शिवदेव जोशी को या शिवदत्त जोशी को। अब देखिए गद्दी पर कौन बैठा, दीपचंद। इसका संरक्षक कौन था, शिवदेव जोशी। इसी के टाइम पर पानीपत का तीसरा युद्ध भी होता है और पानीपत के तीसरे युद्ध में मुगलों के कहने पर इसने युद्ध में हिस्सा भी लिया था और इसने अपनी सेना भी भेजी थी। उस सेना का नेतृत्व किया था हरिराम ने, ठीक है। तो हरिराम ने उस सेना का नेतृत्व किया था। उसी युद्ध में, पानीपत के युद्ध में अफगानों की ओर से लड़ने के लिए नजीब नजीबाबाद का जो शासक था नजीबुद्दौला, उसको भी ऑर्डर आया था मुगल से, ठीक है। तो ये भी वहाँ गया था लड़ने के लिए। और नजीबाबाद का शासक ये उस समय नजीबाबाद किसके साथ छोड़ के गया था, ये हर्षदेव जोशी को सौंप के गया था, ठीक है। तो हर्षदेव जोशी पुत्र है शिवदेव जोशी का। अब यहाँ से हर्षदेव जोशी की भी एंट्री हो गई, ठीक है। तो देखिए एक और चीज़ महत्वपूर्ण आपको ध्यान में रखनी है, नजीबाबाद में इसने हर्षदेव जोशी को इसलिए छोड़ा था कि अगर इसको युद्ध में कुछ हो जाए तो फिर जो इसके बीवी बच्चे हैं उनको ये कुमाऊं में लेकर आ जाए, उनकी सुरक्षा वहाँ पर करे, ठीक है। अब देखिए दीपचंद के बारे में और पढ़ते हैं। दीपचंद क्या हुआ, दीपचंद को हैमिल्टन ने गूंगा शासक कहा है। गूंगा शासक क्यों कहा है? देखिए दीपचंद किसी को ना नहीं कह पाता था, इसने सबसे ज़्यादा जागीरें दी हैं। तो अगर आपको प्रश्न पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा जागीरें देने वाला चंद शासक कौन है, वो है दीपचंद, ठीक है। बोला जाता है इसका भी चित्र वहाँ पर है, इसकी जो है वो उसके अंदर है जागेश्वर धाम में, ठीक है। तो आप देख लेना कि ऑप्शन में आपको देवीचंद देता है या दीपचंद देता है, ठीक है। तो इसका चित्र भी बोला जाता है कि वहाँ पर स्थित है। अब देखिए सत्रह सौ चौंसठ में क्या हुआ, शिवदेव जोशी की मृत्यु हो गई, ठीक है। मृत्यु क्या, हत्या हुई इसकी, ठीक है, हत्या हो गई। उसके बाद जो दीपचंद की रानी थी श्रृंगार मंजरी, उसका काफ़ी ज़्यादा दखल बढ़ गया, क्योंकि दीपचंद देखिए हम पहले भी पढ़ चुके कैसा था, मंदबुद्धि था, ठीक है। तो दीपचंद की जो पत्नी थी श्रृंगार मंजरी, उसका काफ़ी ज़्यादा दखल यहाँ पर बढ़ गया राज दरबार में, ठीक है, शिवदेव जोशी की मृत्यु के बाद, ठीक है। क्योंकि अभी तक जो संरक्षक था वो कौन था, शिवदेव जोशी था। सत्रह सौ चौंसठ में मर गया। रानी ने क्या करा, जो उसकी रानी थी उसने मोहन सिंह गुसाई को सेनापति नियुक्त कर दिया और परमानंद बिष्ट को दीवान नियुक्त कर दिया। और जब ये घटना हुई, मोहन सिंह गुसाई को जब रानी ने सेनापति बना दिया, अपने पसंदीदा जो परमानंद बिष्ट था उसको दीवान नियुक्त कर दिया, तो जोशियों जो थे उस समय, जो जोशी बंधु थे, हर जयकृष्ण जोशी और हर्षदेव जोशी, दोनों भाई थे, शिवदेव जोशी के पुत्र थे, उन दोनों ने इस्तीफा दे दिया। अब उसके बाद जैसे ही जोशियों का इस्तीफा हुआ, जो मोहन सिंह गुसाई था ये क्या हो गया, सर्वे सर्वा हो गया, यानी कि सारी शक्तियां जो थी वो किसके हाथ में आ गई, मोहन सिंह गुसाई के। देखिए यहाँ से आपको एक प्रश्न बनता है, रानी जो रानी है श्रृंगार मंजरी किसकी रानी थी, ये दीपचंद की रानी थी, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब देखिए जब मोहन सिंह गुसाई जो था ये सर्वे सर्वा हो गया तो इसने क्या करा, दीपचंद को जेल में डाल दिया और दीपचंद को कैदी करके, क्योंकि देखिए दीपचंद हम पहले भी बात कर चुके हैं कैसा शासक था, एक मंदबुद्धि शासक था, ठीक है, उतना तेज नहीं था, इसलिए इसका संरक्षक बना के गया था इसका पिता जो था शिवदेव जोशी को। जैसे ही शिवदेव जोशी मरा इसका भी बुरा टाइम शुरू हो जाता है, ठीक है। शाहजहाँ की मौत बोलते हैं कि ये मरा था। अब देखिए जैसे इसको जेल में डाला, जो जोशी बंधु थे, मोहन सिंह को पता था इसने दीपचंद के जिंदा रहते ही अपने आप को शासक घोषित कर दिया था, दीपचंद को जेल में डाल दिया और शासन खुद चलाने लगे था कौन, मोहन सिंह। जोशी बंधु जो थे हर्षदेव जोशी और जयकृष्ण जोशी, उन दोनों को भी इन्होंने अलग अलग करवा दिया और बोला जाता है कि जयकृष्ण जोशी की हत्या करवा दी किसने, मोहन सिंह गुसाई, और इसका भाई था कौन, लाल सिंह गुसाई। अब देखिए मोहन सिंह और लाल सिंह गुसाई ये दोनों थे कौन, ये भी हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है, जब इसका राजा बलि बन जाएगा। अब देखिए हर्षदेव जोशी को भी इन्होंने पकड़ लिया था, उसको मृत्युदंड दे दिया इन्होंने। लेकिन जो हर्षदेव जोशी का दोस्त था लाल सिंह, वो मोहन सिंह का भाई था, उसने बोला कि इसको मृत्युदंड मत दो, इसको क्या दे दो, उम्र कैद दे दो, ठीक है। तो उम्र कैद दी और बोलते हैं कि बाद में कुछ टाइम बाद हर्षदेव जोशी उम्र कैद से वहाँ से भाग गया था, ठीक है। अब क्या हुआ, सिराकोट के जो किला है वहाँ पर दीपचंद की मृत्यु हो गई तड़प तड़प कर, ठीक है। बोला जाता है कि बहुत बुरा टाइम उसका आखिरी में गिरा। वो जैसे ही कुछ माँगता था तो लोग उसके हाथ में जो उसको खाना देते थे उसमें मिट्टी आती थी, ठीक है। अगर वो हाथ बाहर निकालता था जेल से कि मुझे यहाँ पर कुछ चाहिए तो उसके हाथ में वहाँ पर जो सैनिक होते थे वो थूक देते थे। तो बहुत बुरी कंडीशन में दीपचंद की मृत्यु हुई और इसकी मृत्यु के बाद मोहन सिंह ने ऑफिशियली अपने आप को राजा घोषित कर दिया चंद का, मोहन चंद के नाम से ये गद्दी पर बैठ गया। तो ये आपको ध्यान में रखना है, मोहन चंद गद्दी पर बैठ गए सत्रह सौ सत्तर। देखिए शासन ये पहले से चला रहा था, जब तक दीपचंद जिंदा था तब ये एज ए वजीर आप बोल सकते हो ये राजा राजकाज कर रहा था, ठीक है। अब देखिए दीपचंद की मृत्यु हो गई सिराकोट के किले में। जो महत्वपूर्ण प्रश्न है आप उनको नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए अट्ठावनवां राजा बन गया मोहन चंद सत्रह सौ सतहत्तर से लेकर सत्रह सौ उन्यासी में। अब बात करते हैं मोहन सिंह गुसाई या मोहन चंद था कौन। देखिए हमने ऊपर पढ़ा था एक राजा नीला गुसाई, ठीक है ना, किसका बेटा था ये, लक्ष्मी चंद का ये बेटा था नीला गुसाई, जिसकी आंखें किसने फुड़वा दी थी, जो दिलीप चंद का बेटा था विजय चंद, उसने। तो नीला गुसाई का ही बेटा कौन होता है, बाज बहादुर चंद, ठीक है ना। बाज बहादुर चंद के हमने दो बेटे पढ़े थे, एक था उद्योग चंद और एक था पहाड़ गुसाई, पहाड़ सिंह गुसाई। तो उस पहाड़ सिंह गुसाई का एक और बेटा हुआ जिसका नाम था हरि सिंह, और उस हरि सिंह के दो बेटे थे, एक का नाम था मोहन सिंह और एक का नाम था लाल सिंह। तो ये वही दोनों थे, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखना है दोनों कौन थे, बाज बहादुर चंद के ही रिश्ते में ये लगते थे, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए क्या हुआ, मोहन चंद गद्दी पर बैठ गया, इसका शासन कहला गया खूनी शासन। बिल्कुल ही प्रजा खुश नहीं थी, बहुत ही ज़्यादा अत्याचार वहाँ पर होते थे, प्रजा बिल्कुल तरीके से क्या हो गई थी, असंतुष्ट हो गई थी, ठीक है। हर्षदेव जोशी जिसको उम्र कैद हो गई थी वो जेल से भाग चुका था, वो गया डोटी, डोटी में गया, मदद नहीं मिली, फिर गया गढ़वाल, गढ़वाल से मदद उसको मिल गई, ठीक है। गढ़वाल में उस समय राज कर रहा था ललित शाह, और ललित शाह को इसने कहा कि आप क्या करें, कुमाऊं पे आए, आक्रमण करें, मैं आपकी पूरी सहायता करूंगा और अपने पुत्र को आप वहां का राजा बना दें, ठीक है। ललित शाह को अच्छा लगा इसका विचार, ललित शाह चला गया आक्रमण करने, ठीक है। तो गढ़वाल का नरेश ललित शाह ने बगवाली पोखर के युद्ध में मोहन चंद को हरा दिया, ठीक है। मोहन चंद हारा और फिर वहां से भाग गया, ठीक है। और ललित शाह ने हर्षदेव जोशी की मदद से प्रद्युमन शाह को दीपचंद का दत्तक पुत्र बनाकर गद्दी पर बैठा दिया, यानी कि प्रद्युमन चंद के नाम से। तो आपको पूछा जाता है प्रद्युमन शाह को किसका दत्तक पुत्र बनाया गया था? दीपचंद का, ठीक है ना। तो दीपचंद कैसा था मैंने आपको पहले भी बताया, काफ़ी सीधा साधा व्यक्ति था, मंदबुद्धि व्यक्ति था। तो ये सारी घटनाएं वहाँ पर हुई। ललित शाह ने प्रद्युमन चंद को वहाँ का राजा बना दिया और जब ये वापस लौट रहा था, वापस लौटते समय इसकी मृत्यु हो गई। किससे? मलेरिया से। तो मलेरिया से मर गया ललित शाह। और अब गद्दी पर गढ़वाल में कौन बैठ गया? इसका भाई प्रद्युमन चंद का भाई जयकृत शाह, ठीक है। ये भी आपको ध्यान में रखना है। अब देखिए क्या हुआ, प्रद्युमन चंद गद्दी पर बैठ गया। प्रद्युमन चंद सत्रह सौ उन्नासी से लेकर सत्रह सौ छियासी तक गद्दी पर बैठा रहेगा, ठीक है। अब इसके टाइम पर क्या घटना भी महत्वपूर्ण, देखिए मोहन चंद जिसको हरा दिया था ललित शाह ने, ये गया इलाहाबाद और वहां से नागा साधुओं की सेना लेकर आ गया, सेना लेकर आ गया। हर्षदेव जोशी ने उस सेना को भी पराजित कर दिया, ठीक है। ये युद्ध हो गया था। कौन सी नदी के युद्ध पर वह? कोसी और सियाल नदी के तट पर बोला जाता है कि यह युद्ध हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। तो नागा साधुओं की सेना लाने वाला कौन था? वो था मोहन चंद, ठीक है फ्रेंड्स। उनसठवां राजा है प्रद्युमन चंद। मोहन चंद सेना लेकर आया, फिर भी हार गया। अब क्या हुआ, इस राजा ने इस राजा के गढ़वाल नरेश और अपने भाई जयकृत शाह से संबंध बिगड़ गए, क्योंकि देखिए जो जयकृत शाह के दरबार में जो लोग रहते थे उन्होंने उसको भड़काना शुरू किया कि जो चंद राजा है, जो चंद है, जो कुमाऊं है, वो तो तेरे पिता ने जीता है, तू तो बड़ा भाई है। ये आखिर में दोनों क्या थे, दोनों सौतेले भाई थे, ठीक है। तो उसको बोला कि तू तो बड़ा बेटा है, तू उससे टैक्स लिया कर प्रद्युमन शाह से। दोनों के षड्यंत्र, आप दोनों के जो रिश्ते थे, संबंध थे, वो आपस में बिगड़ने लगे। और उधर से जो उसका भाई था जयकृत शाह का पराक्रम शाह, देखिए चार भाई थे, ठीक है, तो रिश्ते और बिगड़ते गए। वहाँ पर जो बोल सकते हैं कि षड्यंत्र रचने शुरू हो गए थे। तो इससे परेशान होकर जयकृत शाह ने रघुनाथ मंदिर में आत्महत्या कर ली, ठीक है। अब जैसे ही जयकृत शाह ने आत्महत्या कर ली, प्रद्युमन चंद का जो मन था वो कुमाऊं में नहीं लगा, वो चला गया गढ़वाल। और जो कुमाऊं था वो किसको सौंप दिया? हर्षदेव जोशी को, ठीक है फ्रेंड्स। अब हर्षदेव जोशी को कुमाऊं सौंप दिया। जिससे ही मौका देखा कि प्रद्युमन चंद वापस चला गया है, हर्षदेव जोशी के अधीन अब कुमाऊं है, हर्षदेव जोशी अकेले नहीं संभाल सकता था। मोहन चंद ने पुनः आक्रमण किया, हर्षदेव जोशी को हार दिया, मोहन चंद दोबारा से राजा बन गया। तो उनसठवां, देखिए अट्ठावनवां राजा कौन था? मोहन चंद। फिर उनसठवां प्रद्युमन चंद, साठवां राजा दोबारा से कौन बनेगा? मोहन चंद बनेगा, ठीक है ना। तो प्रद्युमन शाह के गढ़वाल जाते ही वापस आ गया कौन? मोहन चंद, और उसने पराजित कर दिया किसको? इसको, हर्षदेव जोशी को, ठीक है। अब मोहन चंद पुनः गद्दी पर बैठ गया। तो देखिए महत्वपूर्ण बात है कि दो बार गद्दी पर बैठने वाला एकमात्र राजा कौन है? वो है मोहन चंद, क्योंकि ये अट्ठावनवां राजा भी है और ये साठवां राजा भी है, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखना है। अब की बार भी ये केवल दो साल ही गद्दी पर बैठा रहा।
अब क्या हुआ इसने कि इसके ऊपर हर्षदेव जोशी ने आक्रमण किया, मोहन चंद को बंदी बना दिया और जो उसका भाई था लाल सिंह गुसाई और जो उसका भतीजा यानी कि मोहन चंद का बेटा था महेंद्र चंद, ये दोनों कहाँ भेज गए? रामपुर भेज दिए गए। इनकी हत्या नहीं करवाई किसने? हर्षदेव जोशी ने, क्योंकि लाल सिंह गुसाई इसका मित्र था, इसने इसकी जान बचाई थी, ठीक है, नहीं तो इसको कब का मृत्युदंड दिया जा चुका था। ये दोनों भागकर कहाँ चले गए? रामपुर चले गए। और हर्षदेव जोशी ने क्या करा, उद्योग चंद का एक रिश्तेदार था शिव सिंह, उसको शिवचंद के नाम से गद्दी पर बैठा दिया, क्योंकि हर्षदेव जोशी राजा नहीं बन सकता था, क्योंकि बन तो सकता था लेकिन वही होता ना कि अगर गैर चंद कोई अगर राजा बन जाए तो फिर राज्य में विद्रोह हो जाता था। तो उसने शिव सिंह को शिवचंद के नाम से गद्दी पर बैठाया और ये 1788 की एक घटना है, ठीक है। तो देखिए मोहनचंद गद्दी पर बैठा, लेकिन उसके बाद हर्षदेव जोशी ने सेना तैयार करी और मोहनचंद को वहाँ से भगा दिया था, ठीक है, मोहनचंद को मार दिया था, यानी कि बंदी बना दिया और बोलते कि बाद में इसकी मृत्यु हो गई थी मोहनचंद की। और इसका भतीजा महेंद्र चंद, महेंद्र चंद ही चंद वंश का अंतिम राजा होगा, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। लाल सिंह गोसाई दोनों कहाँ चले गए? रामपुर में चले गए। अब गद्दी पर कौन बैठ गया? शिवचंद जोशी या शिवचंद बैठ गए, ठीक है। 1788 से 1788, एक साल भी इसने राज नहीं किया। इसी को मिट्टी का महादेव बोला जाता है, ठीक है ना, क्योंकि इसको गद्दी पर तो ये बैठा था लेकिन वास्तविक शक्ति किसके हाथों में थी? हर्षदेव जोशी। अगर आप बोले कुमाऊं का वजीर, कुमाऊं का प्रधानमंत्री, सेनापति, सब कौन था उस समय? हर्षदेव जोशी था, ठीक है। अब क्या हुआ, लाल सिंह जो कि रामपुर में चले गए थे, वहाँ से इन्होंने रामपुर के नवाब के साथ सेना तैयार करी और वापस फिर आया, ठीक है, फिर से इसने आक्रमण किया। अब देखिए नवाब की सेना भी लेकर आ गए, लाल सिंह भी आ गया, फिर मोहन चंद का जो बेटा था महेंद्र चंद वो भी आ गया, तो उससे हार गया हर्षदेव, ठीक है। हर्षदेव उनका सामना नहीं कर पाया और हर्षदेव भागकर चला गया गढ़वाल में। गढ़वाल भागा, गढ़वाल से मदद नहीं मिली तो वहाँ से भागकर वो चला गया डोटी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। जब लाल सिंह ने हर्षदेव को यहाँ से भगा दिया, उसके बाद उसने मोहन चंद का बेटा महेंद्र चंद को गद्दी पर बैठा दिया, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, महेंद्र चंद गद्दी पर बैठा और ये चंद वंश का बासठवां राजा था और चंद वंश का ये अंतिम राजा था, ठीक है। तो चंद वंश का अंतिम राजा कौन था? महेंद्र चंद, ठीक है। अब देखिए महेंद्र चंद गद्दी पर बैठा, महेंद्र चंद 1788 में गद्दी पर बैठा, 1790 तक रहा। उस समय क्या हुआ, नेपाल में शासक कौन था? रण बहादुर शाह उस समय नेपाल का शासक था। क्योंकि हर्षदेव जोशी डोटी भाग चुका था, यानी कि नेपाल भाग चुका था, उसने वहां जाकर रण बहादुर शाह को कुमाऊं पर आने का निमंत्रण दिया, ठीक है। और रण बहादुर शाह ने अपनी सेना भेजी, किसके नेतृत्व में भेजी थी? हस्तीदल चौतरिया और जो अमर सिंह थापा थे उनके दल नेतृत्व में आए और इन्होंने कुमाऊं में जो एक छोटा सा युद्ध होता है, ठीक है, वहाँ पर महेंद्र चंद को हरा दिया। कौन सा युद्ध होता है वो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। छोटे से युद्ध में इन्होंने इसको महेंद्र चंद को हराया और अल्मोड़ा में अधिकार कर लिया। महेंद्र चंद तराई में भाग गया और बोलते हैं कि फिर कभी लौट कर आया ही नहीं, ठीक है। तो ये क्या हुआ, उसके बाद 1790 में फाइनली अधिकार हो गया कुमाऊं पर गोरखा शासन का, जो कि 1815 तक बना रहा और फिर 1815 से लेकर 1947 तक कुमाऊं पर ब्रिटिश शासन रहा। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है फ्रेंड। तो ये थे पूरे बासठ राजा हमने पढ़े चंद वंश के।
ठीक है, एक एक महत्वपूर्ण राजा के संबंधित हमने उनको देखा, जितने महत्वपूर्ण फैक्ट थे उनको हमने इस वीडियो के अंदर देखा। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और इसका आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ इसको ज़रूर शेयर करें। फ्रेंड्स, काफ़ी मेहनत से इस वीडियो को बनाया गया है, ठीक है। आप तो बिल्कुल जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण पॉइंट आप उनको पॉइंट नोट कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और अगर आपको ये वीडियो वैसे में चाहिए, जैसे मैं क्वेश्चन फॉर्म में वीडियो बनाता हूँ, तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं। कमेंट अगर ज़्यादा आते हैं तो फिर इस वीडियो को मैं उस तरीके से बनाता हूँ जैसे कि चंद वंश से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न मैंने इसके बताया कि ऐसे ऐसे प्रश्न बन सकते हैं, उन सबको मैं क्वेश्चन की फॉर्म में लिखूंगा और ढाई सौ तीन सौ जितने भी प्रश्न होंगे मैं वो एक वीडियो में आपको दे दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आपको इसको सपोर्ट मिलता है इस वीडियो को तो बहुत जल्द मैं कोशिश करूँगा पंवार वंश की वीडियो भी ऐसे ही मैं लेकर आऊँ, पूरा कंप्लीट पंवार वंश, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपसे उम्मीद सिर्फ सपोर्ट की है। आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends.